की टीम जो है वो आ, मैदान में आ चुकी है और दोनों बल्लेबाज जो हैं UP Warriorz के वो भी मैदान में आ चुके हैं आज। और एलिसा हीली के साथ सहरावत जो है वो बैटिंग करेंगी। और यार ये अच्छा लग रहा है कि इतनी यंगस्टर्स जो हैं वो इतनी बड़ी बड़ी खिलाड़ियों के साथ खेल के जो है अपने गेम को भी जो है इन्हांस कर रही हैं। किसी ने आज डब्ल्यू पी एल से पहले शायद काफ़ी लोगों ने साइका इशाक का नाम कभी सुना भी नहीं होगा और अब वो लीडिंग विकेट टेकर हैं इस आईपीएल की नौ विकेट ले चुकी हैं। तो जब आप इतने बड़े स्टेज पे खेलते हैं ना तो कुछ ना कुछ अच्छा आपके लिए होता ही है और वही चीज़ हो रही है साइका इशाक जैसे प्लेयर के लिए भी जो कि लीडिंग विकेट टेकर बन चुकी हैं अभी। आ, अभी तक राज आपने कितने मैच जितने ही मैचेस देखे हैं कोई इंडियन ऐसे प्लेयर का नाम बताइए जिसने आपको बहुत ही प्रभाव डाला हो।
जी हाँ,
ये Smriti Mandhana और ऐसे नहीं जो बड़े प्लेयर हैं जो पहली बार खेल रहे हैं।
मैं Smriti Mandhana का नाम ही नहीं लेता आयुष भाई।
नहीं नहीं मैं ऐसे कह रहा हूँ जो पहली बार खेल रहे हैं जिनको आप पहली बार देख रहे हैं।
यार मैंने पहली बार इस सीज़न में ना सबसे ज़्यादा विदेशी खिलाड़ी देखे हैं, ये तो बात सच है।
हाँ। हाँ।
इंडियन खिलाड़ी उतने ज़्यादा दिखे नहीं हैं इस मैच में हमें, लेकिन एज अ कैप्टन मुझे हरमनप्रीत कौर ने बहुत ज़्यादा इम्प्रेस किया है।
हम्म। इम्प्रेस किया ये तो है।
मतलब उनको कप्तानी की जिम्मेदारी दी मुंबई इंडियंस ने, भारतीय टीम की भी कप्तानी करती है अभी, तो एज अ कैप्टन मुझे बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस किया।
हम्म।
और बल्लेबाजी एक सी, एक मैच तो काफ़ी अच्छा खेला था, बाईस गेंदों में पचास रन कर दिए थे।
हम्म। आज
और अभी तो उनको ज़्यादा बल्लेबाजी करने का मौका मिलता नहीं है, लेकिन मुझे लगता है अगर बल्लेबाजी करने का भी मौका मिलता तो उसमें भी वो बहुत अच्छा करेंगी।
मौका मिल नहीं मिल ही नहीं रहा है। पहले मैच में हरमनप्रीत कौर ने क्या इनिंग खेली थी और क्या जबरदस्त इनिंग खेली थी।
बहुत अच्छी इनिंग है, उसी में इनिंग की तो मैंने बताया कि बाईस गेंदों में पचास रन।
हाँ सही में। चलिए यहाँ पे आज बैटिंग ऑर्डर में थोड़ा बहुत शफल किया है क्योंकि आज सहरावत ने देविका वैद्य को चांस दिया है कि वो जो है ओपन करे एलिसा हीली के साथ।
हम्म
कोमल ज़ंज़ाद यहाँ पर बॉलिंग कराने के लिए आए बहत्तर मैचों में इकतालीस विकेट, इकोनॉमी बहुत जबरदस्त है चार दशमलव छह शून्य का, तो कसी भी गेंदबाजी करती है, ज्यादा रन्स नहीं देखते।
हम्म।
लेकिन आज देखते हैं क्या होता है ना कि जब आप इतने बड़े लेवल पे आके खेलते हैं ना तब सब कुछ चेंज हो जाता है। अभी तक आप डोमेस्टिक में खेल रहे थे, बड़े बड़े बैटर्स के सामने आपका जो है अभी पाला नहीं पड़ा था। आज देखना अच्छा लगेगा कि जब एलिसा हीली इनकी बॉलिंग पे जो है बैटिंग करेंगी तो किस तरीके का जो है इनकी बॉलिंग रहती है। चले मैच स्टार्ट होने वाला है, एक सौ उनतालीस रनों का टारगेट दिया है आरसीबी ने UP Warriorz को और अभी यहाँ पर जो है होगा।
और इनके लिए फील्ड ऐसी है कि एक खिलाड़ी बैकवर्ड पॉइंट पे है, एक खिलाड़ी डीप बैकवर्ड पॉइंट पे और एक खिलाड़ी डीप पॉइंट पे, तो मतलब वो कट करेंगे तो वहां से उनको रन मिलने वाला ही नहीं है।
हम्म यस हम्म बिल्कुल रन नहीं मिलने वाला है। तैयार है यहाँ पे कोमल ज़ंज़ाद जो कि पेसर हैं और अराउंड द विकेट आएंगी यहाँ पर देविका वैद्या को शायद एंगल का फ़ायदा यहाँ पे उठाना चाहते हैं। देविका वैद्या तैयार हैं पहली गेंद खेलने के लिए और अच्छी बॉल ड्राइव किया उस बॉल को, लेकिन कवर्स पे फील्डर मौजूद है, एक्स्ट्रा कवर पे सिर्फ एक ही रन आ, मिल पाएगा।
Shot
लेकिन अच्छी शुरुआत यहाँ पे देविका वैद्या के लिए, थोड़ा सा शेप भी देखने को मिला हमें, लेकिन बहुत ही कॉन्फिडेंटली जो है ये कवर ड्राइव जो है लगाया गया था। पहली बॉल पे एक रन आ चुका है, इसी तरीके से कॉन्फिडेंट नहीं खेलना है। रिक्वायर्ड रेट सिर्फ छह दशमलव नौ छह का ही है, तो ज्यादा प्रेशर लेने की जरूरत नहीं है अभी।
बिल्कुल आपने सही कहा, ज़्यादा प्रेशर लेने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, आपको सिर्फ पार्टनरशिप बिल्डअप करना है, जैसे कल मुंबई ने किया था।
यस,
उनकी रेगुलर चलने वाली जो बल्लेबाज बैटर हैं वो आ, नहीं चल पा रही थी, लेकिन उसके बावजूद उनके साथी बैटर ने सपोर्ट किया और साथ मिलके इस रन चेज को सक्सेसफुल बनाया था।
हम्म,
तो सिमिलर रन चेज है आज भी, कोई ज़्यादा बड़ा रन चेज नहीं है, आपको छः रन प्रति ओवर बनाना है, आराम से किया जा सकता है।
बड़ा
इस बार अच्छी गेंद थी, टप्पा खाने के बाद बाहर की तरफ निकली, ज़ंज़द अच्छा पेस जनरेट कर रही हैं और बिल्कुल
अच्छा और अच्छा शेप भी मिल रहा है, लेफ्ट आर्मर जो है अच्छा शेप मिलता है। अच्छी अभी तक दोनों ही बॉलें जो है काफ़ी अच्छी नहीं, भले ही पहली बॉल पे ड्राइव काफ़ी खूबसूरती से किया गया था, लेकिन ये बॉल पैड्स पे कराई गई थी और उसको गाइड किया था ऑन साइड पे एलिसा हीली ने, और पहली दो बॉलों पे दो रन मिल जाएंगे। चले यहाँ पे देविका वैद्या फेस करेंगी अपनी दूसरी गेंद इस ओवर की। कोमल ज़ंज़ाद तैयार हैं तीसरी गेंद के लिए और थोड़ा सा शेप फिर से देखने को मिला और खेला है उसको पॉइंट दिशा की तरफ और कोई रन नहीं मिलेगा और स्कोर जो है अभी भी दो ही रहेगा। विकेट कीपर जो है यार वो अब आगे होके जो है आप कीपिंग कर रहे हैं विकेटों के बिल्कुल सामने, क्योंकि वो चांस नहीं देना चाहते कि आगे बढ़ के जो है रूम ने अपने आप को बैटर और वो चौके लगा सकें। चलिए दो फील्डर्स की अगर हम बात करें तो एक थर्ड मैन की तरफ जो है लिया हुआ है और एक यहाँ पे डीप जो है बैकवर्ड पॉइंट की तरफ लिया हुआ है।
deep backward point.
चलिए अच्छी शॉट यहाँ पर फिर से, लेकिन जो पॉइंट की फील्डर है वहीं पे बॉल जा पाएगी। तो चार गेंदों में दो रन, अच्छी शुरुआत फ्रॉम कोमल ज़ंज़ाद।
बिल्कुल ज़ंज़द एक अच्छी गेंदबाज हैं। जैसे कि हम थोड़ी देर पहले जिक्र भी कर रहे थे कि ये की प्लेयर रहेंगी आरसीबी के लिए,
वहां पे कुछ हो नहीं रहा।
मैं भी देख मैं भी देख
विकेट टेकर ये बॉलर हैं और अच्छा पेस जनरेट करने में कामयाब होती है।
स्कोर कार्ड
इनके पास लेंथ भी काफ़ी अच्छी है, बॉल स्विंग भी हो रहा है, तो ये की मोमेंट रहेगा और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ उनकी गेंदबाजी को देखने के लिए। अगर ये अच्छा करती हैं तो ख़ासतौर पे मैं इंडिया की टीम के लिए इनको देखना चाहूँगा। फिलहाल ड्राइव किया है, बेहतरीन शॉट है, कवर ड्राइव है, चौका मिलेगा ये।
शॉट यार, शॉट
बहुत ही अच्छा कवर ड्राइव वैद्या के बैट से निकलता हुआ इस चौके के साथ UP Warriorz पहुंच जाएंगी छः पे और कैलकुलेटिव शॉट,
बहुत जबरदस्त।
बिल्कुल कहिए कैलकुलेटिव शॉट यार। ऑफ स्टंप के
पेस का क्रॉस सीम से गेंदबाजी की थी, आउट स्विंगर थी और मिडल ऑफ द बैट से खेला, गैप में निकाला, बहुत अच्छा शॉट।
ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद थी, फुल लेंथ की, उस पर कट कर दिया और आसानी से चौका बटोरा था यहाँ पे देविका वैद्या ने। ओवर की अगली गेंद बाएं दाएं बाएं हाथ से ओवर द विकेट.
बाएं हाथ से।
इस बार लेग स्टंप पे गेंद थी, उसको फ्लिक किया, गेंद सीधे डीप मिड विकेट बाउंड्री की तरफ, वहां खिलाड़ी पीछे दौड़ के रोकेगा और जब तक वो गेंद को फेंकेगा तब तक दोनों बल्लेबाजों ने दौड़ करके दो रन पूरे किए। आठ बिना किसी नुकसान के एक ओवर की हो चुके हैं यहाँ पे समाप्ति। यहाँ पे संदीप देशमुख जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, कह रहे मिनिमम सोलह ओवर एंड फिनिश।
हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है।
हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है।
और आठ रन पहले ओवर में बन गए तो ज़्यादा रनों की अभी इतनी ज़रूरत भी नहीं है। 114 गेंदों में 131 रनों की ज़रूरत है अभी UP Warriorz को। तो अगर ऐसे ही आठ दस रन ऐसे बनते रहे हर ओवर में तो बहुत जल्दी जो है हम देख सकते हैं कि मैच पंद्रह या सोलह ओवर में जो है ख़त्म हो सकता है। बट ये देखना बाकी है कि आज एलिसा हीली जो है उनके बल्ले से भी आज आ, कोई इतनी अच्छी इनिंग नहीं देखने को मिली है अभी तक इस पूरे टूर्नामेंट में। स्टार्ट ज़रूर मिले हैं, 20-25 तक पहुंची है, लेकिन उसके बाद कोई बड़ा नॉक जैसे 50 नहीं लगा पाई हैं, जैसे जिसके लिए वो जानी जाती हैं कि साठ सत्तर रन ज़रूर बनाती हैं जब भी एक बार वो सेट हो जाती हैं। अभी तक वैसा कुछ नॉक हमें देखने को नहीं मिला है उनके बल्ले से। तो आज वो भी कोशिश यही करेंगे कि वहाँ पे टिकी रहें और अपनी जो है नेचुरल गेम जो है उसके साथ एक बड़ा स्कोर भी बनाएं। तो एक ओवर के बाद आठ स्कोर हो चुका है यहाँ पर UP Warriorz का, और आरसीबी जो है वो अभी तैयार है अब बॉलिंग कराने के लिए। Shreyanka Patil जो है उनको बुलाया गया है, स्पिनर हैं और देखते हैं कि क्या कुछ इम्पैक्ट डाल पाती हैं, क्योंकि स्पिनर्स ने ही सबसे ज़्यादा विकेट्स लिए थे अगर हम बात करें UP Warriorz के के लिए। अराउंड द विकेट आ रही हैं, राइट आर्म ऑफ स्पिन, और उसको खेला ऑन साइड की तरफ, रन लेने के लिए भागना चाहती थी देविका वैद्य, लेकिन वहां पे फील्डर मौजूद थे इसीलिए कोई चांस नहीं लिया एलिसा हीली ने। तो यहाँ पे काफ़ी कसी हुई गेंदबाजी जो है करनी पड़ेगी और Shreyanka Patil को कि ज़्यादा <clears throat> मौके ना दें एलिसा हीली को अपने हाथ खोलने का। दूसरी बॉल के लिए तैयार है Shreyanka Patil और एलिसा हीली यहाँ पर खेलेंगी दूसरी बॉल को, और क्या कोई बड़ा शॉट आएगा, आ सकता था, डाउन द लेग कराएगी बॉल थी, उसको खेला है फाइन लेग दिशा में, फील्डर जो है वो तीस गज घेरे के अंदर है, उस बॉल को फंबल थोड़ा सा हुआ लेकिन तब तक एक रन लेने में कामयाब रही। स्कोर हुआ नौ बिना किसी नुकसान के एक दशमलव दो ओवरों के बाद।
चलिए तो ओवर की तीसरी गेंद लेके तैयार होंगी Shreyanka Patil, सामने होंगी देविका वैद्य। पांच गेंदों में सात रन बना करके खेल रही है और इस वक्त उनके लिए फील्ड में कुछ फेरबदल करते हुए Smriti Mandhana. एक खिलाड़ी बैकवर्ड पॉइंट पे है, एक खिलाड़ी शॉर्ट कवर पे है और एक खिलाड़ी मिड ऑन पे, मतलब चारों तरफ से घिरी हुई है।
नहीं नहीं
सिंगल का कोई मौका नहीं देना चाहती, अगर शॉर्ट मार के रन बटोरना है तो वो आप कर सकते हैं। यहाँ पे काफ़ी सारे लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
यस,
आकाश ब्लास्ट जी हमारे साथ जुड़े हैं। भाई मंदाना की गलती नहीं है, मैनेजमेंट की गलती है कि वो कैप्टनसी दी है। <laughs> चलिए अच्छा
अरे वाह <laughs>
हम तो कहे थे मैनेजमेंट की गलती, हमने कब कहा मंधाना की गलती है।
कमेंट। बाएं हाथ से over the wicket, off stump के बाहर की गेंद, उसको ड्राइव किया गेंद सीधे बैकवर्ड पॉइंट के पास, रन का कोई मौका नहीं, खराब
अरे
अरे भाई
थ्रो भैया, ये क्या सीन था, मतलब ये तो
खराब थ्रो भैया, घटिया थ्रो। कौन थी, कौन फील्डर है?
ज़रूरत ही नहीं थी बॉल तो ऐसी थ्रो करनी, यहाँ पे थ्रो करने की ज़रूरत नहीं थी। अगर बॉल ऐसे भी दे देती तो शायद
हम्म।
एक भी रन नहीं था यार यहाँ
एक भी रन
खिलाड़ी भाग ही नहीं रहा
पे,
नहीं है।
था। <laughs>
यहाँ पे एक भी रन नहीं था और आपने एक फालतू का रन दे दिया है आपने।
एक तो आपके पास रन कम है, ऊपर से आप ऐसे रन देंगे।
एक Kanika Ahuja थी शायद, शायद Kanika Ahuja थी। यस, चले चौथी बॉल के तैयार है, हीली फेस करेंगे, छोटी बॉल उसको पुल किया है, डीप मिड विकेट की तरफ बॉल जा रही है, वहां पे कोई फील्डर है नहीं और चौका मिल जाएगा आपको।
चौका है ये, चौका है भाई।
तो ऐसी खराब गेंदबाजी तो आपको नहीं चाहिए। और आप ये देखिए कि अगर वो सिंगल नहीं होता तो चौका भी नहीं लगता, लेकिन आपने फालतू का जो रन दिया ना, यहाँ पे चौका भी लग गया है, वही वाली चीज है बिल्कुल
आ बैल आ बैल मुझे मार। तो बहुत क्या कहेंगे यार, वर्ड्स ही नहीं आ रहे अब तो आरसीबी के लिए।
सही। मतलब हर चीज, मतलब ऐसा लग रहा है ना कि कोई भी चीज बैंगलोर के पक्ष में जा ही नहीं रही है, लाइटली ले रही है।
बहुत लाइटली ले रही है आरसीबी, आरसीबी बहुत लाइटली ले रहे हैं हर चीज़ को, ऐसा लग रहा है।
हाँ
मतलब एक कॉम्पिटिटिव मैच खेलने की वो होती है, वो सब नहीं देखने वाले। इस बार लेट कट किया है, बेहतरीन ये कट है। गेंद थर्ड मैन बाउंड्री की तरफ नहीं रुकेगी, आउटफील्ड बहुत अच्छी है, बहुत ही अच्छा शॉट हेली के बैट से निकलता हुआ एक और चौका मिल जाएगा और स्कोर जो है बढ़ के हो जाएगा अट्ठारह बिना किसी विकेट के नुकसान के।
चार है, चार है भाई, चौका है,
नौ रन प्रति ओवर इस रन चेस को लेके उतरे हैं और जिस अंदाज में ये बैटिंग कर रहे हैं ज़बरदस्त।
बहुत ही जबरदस्त।
चलिए
और यहाँ पे
अभी तक एक भी अटपटा शॉट नहीं मिला।
यार, फील्ड के हिसाब से तो गेंदबाजी हो ही नहीं रही है।
नहीं, उनको खेलना ही नहीं है।
एक बॉल आप छोटी डालते हैं तो पुल कर देते हैं, एक बॉल आप ऑफ स्टंप के बाहर डालते हैं फ्लाइटेड तो वो स्टेयर कर देते हैं।
अब स्लिप लगा दिया,
नहीं, स्लिप पहले भी थी, स्लिप पहली वाली बॉल पे भी थी।
स्लिप पहले भी थी।
यस, स्लिप पहली वाली बॉल पे भी थी, लेकिन काफी इतनी उन्होंने इतना अच्छा शॉट खेला था, बहुत दूर था स्लिप से, तो कोई चांस यहाँ पहली बॉल पे थी उनकी।
स्लिप पहले वाली बॉल पे थी। चलिए
इस ओवर में शुरुआत से रही है स्लिप, उन्होंने लेके रखी हुई है स्लिप।
आप कह रहे तो मान लेते हैं।
चलिए इस ओवर में आए हैं आपके लिए दस रन, तो जो भी थोड़ा बहुत जो है अगर आपको प्रेशर बनाने की ज़रूरत थी वो तो आप अभी पहले दो ओवर में तो नहीं कर पाए, क्योंकि आप अट्ठारह रन दे चुके हैं दो ही ओवर में। और एलिसा हीली जो है वो दस रन बनाकर खेल रही हैं। वहीं अगर बात करें हम देविका वैद्य की, उन्होंने भी आठ रन बना लिए हैं। तो अच्छी शुरुआत, बहुत ही ज़बरदस्त शुरुआत यहाँ पर हम बात करें UP Warriorz की। और आरसीबी जो है सिर्फ एक सौ अड़तीस रन ही बना पाए, तो अभी भी एक सौ इक्कीस रनों की जरूरत है एक सौ आठ गेंदों में। तो भैया आपको विकेट्स चाहिए अगले कुछ एक दो ओवर में, तभी आप इस मैच में जो है कमबैक कर पाएंगी, नहीं तो आप भूल जाइए, आप अपना जो है शायद चौथा मैच भी हारने की कगार पे पहुंच चुकी हैं।
ये तो बुरा हो जाएगा आरसीबी की टीम के साथ।
बिल्कुल बिल्कुल हो जाएगा
यहाँ पे हरीश कह रहे हैं नाम बड़े और दर्शन छोटे। अच्छा
देखिए मुझे ऐसा लग रहा था कि दो मैच हारने के बाद यहाँ पे हारे, इसी बीच एक और ड्राइव, बेहतरीन शॉट, चौका मिल जाएगा।
शॉट यार।
एलिसा पेरी ने डाइव जरूर लगाया गेंद को रोकने के लिए, बट अनफॉर्चुनेटली रोकने में कामयाब नहीं हो पाएंगी। क्या बेहतरीन कवर ड्राइव्स अब तक देखने का मौका मिला है।
यस,
तो मैं ये कह रहा था कि जो पिछले तीन मैच हारी आरसीबी, मुझे लग रहा था कि चलिए रात गई बात गई, अब अगर बचे हुए मैचेस में जीतते हैं तो चांसेस हैं अभी भी,
हम्म ओके।
यस
आप वापसी कर सकते हैं इस टूर्नामेंट में। बट आज की परफॉर्मेंस देखने के बाद मुझे लग रहा है ये जीतना चाहते ही नहीं है। नहीं चाहते भाई जीतना, जीतना चाहते तो इस तरह का परफॉर्मेंस नहीं करते।
हाँ अनफॉर्चुनेट है उनके लिए यार ये सब।
सही।
दूसरी गेंद ये बाहर वाइट बॉल थी यार,
चलिए बाएं हाथ से over the wicket, off stump के बाहर की गेंद थी, उसको कट किया था, गेंद सीधे शॉर्ट कवर के खिलाड़ी के पास, एक रन दौड़ गए।
और सिंगल ले लिया भाई,
तो ये वाइड गेंद हो सकती थी जिस पे बल्ला चला दिया देविका वैद्या ने।
बिल्कुल छोड़ दी थी तो वाइट हो जाती।
यही नाम है ना?
नहीं सही है, वैद्या ने चौका लगाया, सिंगल ले लिया, अब स्ट्राइक दे दी हेली को, अब हेली की बारी है। हो तो यही रहा है अब तक, एक चौका लगाती हैं वैद्या, फिर सिंगल लेती हैं, फिर दूसरा चौका वो हेली लगाती हैं, फिर वो सिंगल ले लेती हैं। तो अब तक ऐसे ही कुछ देखने का मौका मिला है। तेईस रन बिना किसी विकेट के नुकसान के, दो ओवर दो गेंदों के बाद तीसरी गेंद का सामना करेंगी अब हेली। और फील्डिंग की जमावट पे बहुत जल्दी नज़र डालेंगे, जिस तरह के शॉट्स खेल रहे हैं। बताइए, आपको लग रहा है शॉर्टर साइड ऑफ बाउंड्री या कोई कोई ऐसी चीज़ है इस मैदान में?
शॉर्टर साइड एक तो है जिसमें 40,
नहीं, आपको लग रहा है इनकी बैटिंग को देख के जिस तरह ग्राउंडेड शॉट खेले, इस बार उठा के पुल कर दिया है, गेंद जा रही है एक बार फिर जमीनी रास्ते बाउंड्री के बाहर चार रन के लिए।
अरे नहीं नहीं, चार रन। यार कितनी मतलब लाइटनिंग फास्ट है आउटफील्ड, क्योंकि आ, कोशिश कर रही थी Sophie Devine, Sophie Devine कोशिश कर रही थी लेकिन तब तक वो पहुंच नहीं पाई क्योंकि बॉल जो है सीधा इतना तेज जो है लॉन्ग ऑन बाउंड्री के
मुंबई है भाई,
ओहो,
पास गया, बिल्कुल
और टो पे लगी थी बॉल ये।
और बल्ले में कनेक्ट भी नहीं हुआ सही से, तब भी गेंद बाउंड्री लाइन के बाहर।
टो पे लगी थी। यस टो पे लगी थी, इसलिए आप देखिए कितना ज़बरदस्त जो है वो मतलब आउटफील्ड कितना अच्छा है कि बॉल जो है रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। और इस ओवर में भी दो बाउंड्रीज आ चुकी हैं, स्कोर हो चुका है सत्ताईस बिना किसी नुकसान के। एलिसा हीली चौदह रन बनाकर खेल रही हैं, वहीं देविका वैद्या तेरह रन बनाकर खेल रही हैं। तैयार हैं ज़ंजाद अपनी चौथी गेंद लाने के लिए और इस बॉल पे चले कोई रन नहीं आएगा। स्लोअर डिलीवरी थी, उसको खेलना चाहती थी, थर्ड मैन की तरफ गाइड करना चाहती थी, लेकिन जो फील्डर है थर्ड मैन की वो तीस गज घेरे के अंदर ही थी, इसीलिए कोई रन नहीं मिला।
अच्छी बॉल, अच्छी बॉल।
तो यह परेशानी का सबब तो है, सब कुछ ही जो है अभी दूसरी टीम के लिए ही होता है जब वो आरसीबी खेल रही होती है। शुरुआत भी अच्छी मिल जाती है आरसीबी के खिलाफ, जब आरसीबी बैटिंग कर रही होती है तो आप विकेट लेने में लेने में भी कामयाब रहते हैं, तो संभल कर खेलना पड़ेगा।
हम्म,
और कुछ मतलब कुछ अब मैनेजमेंट को भी जो है कुछ चीजें जो है समझनी पड़ेगी। और यहाँ पर डाउन द ग्राउंड खेला है, ओवर द बॉलर हेड, यहाँ पे चार रन शायद मिलेंगे।
शॉट थप्पड़ है भाई, छह रन है।
आ, लेकिन बहुत जबरदस्त शॉट था यार, बहुत ही अच्छा शॉट।
चार ही मिलेंगे
और जिस टाइप ऑफ क्रिकेट के लिए जानी जाती है यहाँ पर एलिसा हीली, उसी टाइप का क्रिकेट खेलती हुई। और she knew, जैसे उन्होंने शॉट मारा था she knew कि चौका है छक्का ही जाएगा, इसलिए वो भागी भी नहीं रन्स के लिए।
और
बहुत ही बेहतरीन शॉट, कैलकुलेटिव, सीधे बैट से आए और वन बाउंस बाउंड्री के बाहर गेंद को पहुंचा दिया।
चार रन,
इकतीस हो गया स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान के इस ओवर में भी आ गए हैं तेरह रन। अब तक तो नौ रन चल रहा था, तेरह आ गए।
तेरह आ चुके हैं।
बहुत तेज़ी से रन की गति को बढ़ाती हुई UP Warriorz की टीम इस बार outside the off stump drive किया, ये भी चौका है।
चार। नहीं, फील्डर है, चलो।
फील्डर मौजूद, हल्की सी मिसफील्ड हुई है, दूसरे रन के लिए निकलना चाहती थी, मना किया वैद्या को, कोई भी ऐसा काम नहीं करेंगी जो बेंगलोर ने किया है। स्कोर 32 रन बिना किसी विकेट के नुकसान के ओवर की समाप्ति के बाद 10 से ऊपर की रन रेट हो गई अब।
यस, और यहाँ पे सुभान सिंह कह रहे हैं कि आरसीबी ने आज फिर से निराश किया है। चलिए हाँ, वो निराश ही उन्होंने किया है।
भाई ये फिर फिर से क्या मतलब है, नाम क्या था इनका?
और यहाँ पे सुभान सिंह है।
सुभान भाई, आपसे सवाल है मेरा कि फिर से क्या मतलब है? आरसीबी तो हमेशा से ही निराश करती आई है, चाहे
नहीं तो फिर इसी इसीलिए तो फिर
ओहो
बॉयज़ हो चाहे मेंस हो या वुमेन्स हो।
नहीं तो तो वही तो इसीलिए तो फिर का है, नहीं तो सिर्फ ये बोलते कि आज निराश किया,
फिर क्या है भाई,
वो डायलॉग है ना, वो डायलॉग है ना, आरसीबी ने टीम लेने के बाद एक डायलॉग ज़रूर मारा होगा, हमारी लौंडिया लौंडों से कम है क्या, ऐसे ही कुछ डायलॉग है ना दंगल का, क्या है वो?
तो वो वर्ड वो फिर का ही वो हो गया ना। सही में ऐसा ही कुछ चल रहा है
ऐसा ही है।
तो ऐसे ही है, वो लौंडों से कम बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल उसी तरह खेल रही है।
ये भैया, बिल्कुल ही सही में। और अगर आप पेपर पे देखेंगे ना, इससे स्ट्रॉन्ग टीम आपको कहीं नहीं दिखेगी।
यहाँ पे लत <laughs>
अगर आप सही में अगर आप ऐसे पेपर में देखेंगे टॉप इलेवन में तो आपको सबसे ज़्यादा यही मिलेगी स्ट्रॉन्ग टीम।
भाई जिस दिन जिस दिन टीम बनाई गई ना, उसके शाम को हम अपने दोस्तों के साथ बैठ के डिस्कस कर रहे थे कि किस किसकी टीम क्या है, तो हम यही कह रहे थे कि आरसीबी ने एक बार फिर बॉलर्स पे फोकस नहीं किया, बैटर्स पे फोकस किया।
नहीं की है।
अनफॉर्चुनेटली वो बैटर्स भी अपना काम नहीं कर रहे हैं,
हम्म
बर्न्स।
तो कुछ नहीं किया जा सकता। पहली गेंद बर्न्स आई है गेंदबाजी करने के लिए, right arm over the wicket. पहली गेंद मिडल और ऑफ स्टंप की गेंद थी, वापस बॉलर की दिशा में खेला। स्कोर अभी भी बत्तीस बिना किसी विकेट के नुकसान के। दूसरी गेंद ले जाने के लिए तैयार गेंदबाज, कदमों का इस्तेमाल, फुल टॉस बनाया गेंद को, डाउन द ग्राउंड खेला है लॉन्ग ऑन की तरफ, एक सिंगल मिलेगा, तैंतीस हो जाएगा स्कोर जी।
और ऑस्ट्रेलिया के लिए ही दोनों खेलती हैं। बिल्कुल, दोनों ही ऑस्ट्रेलिया के लिए खेलती हैं, Erin Burns भी। और अगर हम बात करें एलिसा हीली की, तो दोनों ही ऑस्ट्रेलिया के लिए खेलती हैं। और डब्ल्यू बी बी एल में भी काफ़ी अच्छे प्रदर्शन इन दोनों के रहे हैं। आ, लेकिन अनलकी रही है Erin Burns जब भी ऑस्ट्रेलिया के लिए खेली हैं। दो हज़ार नौ में खेलना स्टार्ट किया था भाई, दस साल से ज़्यादा का करियर है, लेकिन आज तक ऑस्ट्रेलिया के लिए सिर्फ पाँच टी ट्वेंटी और एक ओडीआई खेला है, जबकि डब्ल्यू बी बी एल में परफॉर्म लगातार करती हुई, लेकिन चांस नहीं मिल पाता इनको।
हम्म तो यानी करियर खराब करियर मत, मतलब
यस, खराब, मतलब जैसे कहते हैं ना अनलकी करियर कि आप रन्स तो बना रहे हैं लेकिन आपको मौके नहीं मिले।
हम्म
जैसे हम कहते हैं ना डोमेस्टिक में, हाँ हाँ सही में आप अगर वही जैसे आजकल आप कहते हैं ना, हम लोग सारे लोग कहते हैं कि हम लोग सरफराज खान को क्यों नहीं खिला रहे हैं, ठीक है, वो इसलिए नहीं खिला रहे हैं क्योंकि इतना पहले ही बेंच स्ट्रेंथ बैठा है आपके पास, जो कि इंडिया के लिए पहले ही जो है चांस बना के वहां पे बैठा हुआ है, जब उनको ही नहीं मौका मिल पा रहा, आप किसी बाहर वाले को फिर क्यों लेके आएंगे उस फॉर्म, उस
ऑस्ट्रेलिया के लिए तभी तो यार उनके पास इतने टैलेंट है कि मतलब अच्छे टैलेंट्स को जगह ही नहीं मिलती है। हाँ अब कहाँ से खेलेंगे?
बिल्कुल, इसी बीच एक सिंगल मिला, शॉर्ट कवर फील्डर के पास गेंद को खेला।
आउटफिट में।
चौंतीस है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान के। पांचवी गेंद का सामना करेंगे अब हीली। चौका नहीं आया इस ओवर में, ये अच्छी बात है। इस बार कदमों का इस्तेमाल करके कट कर दिया है यहाँ पे,
लो जी आ गया।
चौका मिल गया।
आपने कहा चौका नहीं आया, ये लो चौका।
<laughs>
बाहर जा रही थी ऑफ स्टंप की, अगर छोड़ देती तो ये वाइट होती, लेकिन वो मंजूर नहीं है हीली को। इस समय मंजूर है तो सिर्फ एक ही चीज़, वो है बाउंड्रीज।
बाउंड्रीज।
बेहतरीन शॉट एक बार फिर गैप पे निकाला। अड़तीस हो जाएगा इसको UP Warriorz का।
अच्छा ओवर जा रहा था, चार गेंदों में मात्र दो ही रन आई थी। इस बार चौका लगने के बाद छः रन आ गए हैं और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि वाइट गेंद को छेड़ा गया और चौका नहीं आया हो UP Warriorz. आखिरी गेंद इस ओवर की, इस बार फ्लाइटेड डिलीवरी फुलर लेंथ की ड्राइव किया, डाइव लगा के गेंद को रोका, एक रन अपनी टीम के लिए बचा लिया यहाँ पे।
ओ गुड फील्डिंग यार, नाइस
छह रन के साथ ओवर की समाप्ति हो जाएगी। चार ओवर्स में अड़तीस हो गया स्कोर UP Warriorz का बिना किसी विकेट के नुकसान के। बहुत अच्छी शुरुआत।
यहाँ रेग रेग इंडी इंडिगो कह रहे कि एटलीस्ट आरसीबी मेंस की टीम प्लेऑफ में तो जा रही है, जा रहे हैं, यहाँ तो एक मैच भी नहीं जीत पा रहे, तो इन्होंने ये भी सही कहा है।
यार। लेकिन एक एक्चुअली क्या था कि पहले हमने सीजन्स में ऐसा भी आरसीबी मेंस में भी देखा है जब वो लगातार छः छः सात सात मैच भी आ रही हैं या पांच मैच भी हारी हैं, तो वही उसी को लेगेसी को फॉरवर्ड करते हुए, कैरी फॉरवर्ड करते हुए वुमेन्स की टीम भी शायद हो सकता है कि अगले बार जो है अगली बार और ज़्यादा अच्छी परफॉर्म करें।
कैरी फॉरवर्ड करते हुए।
तो चलिए चलता रहता है, लेकिन आपको ये चीज़ें देखनी पड़ेंगी किसको कप्तान बनाना है, क्या आपको सिर्फ मैनेजमेंट की सुननी है।
यहाँ जूनियर बुद्धा कह रहे हैं कि Issy Wong and Hayley Matthews shocked shocked me, ten lakh Saika Ishaque doing best.
hmm हाँ, क्योंकि अनकैप्ड प्लेयर थी इंडिया की, दस लाख में उनको मुंबई इंडियंस ने खरीदा और लीडिंग विकेट टेकर बन गई है यार, बताइए।
बताइए अगले सीजन में पैसे बढ़ने वाले हैं उनके।
हाँ सही में बढ़ेंगे, बिल्कुल बढ़ेंगे।
<laughs>
और देखना अगर तो अगली बार जैसे होता है ना ऑक्शन होता है अगर तो ये करते हैं या तो आ, होता है तो देखना साका साइका इशाक जो है ये दस लाख से ऊपर, ये कम से कम एक करोड़ से ऊपर की बिकेंगी है जिस तरह की परफॉर्मेंस हो रही है।
बिल्कुल, देखिए नई टीम आएगी तो ऑक्शन तो होगा,
हाँ
नई टीमों को कुछ ज़्यादा पैसे मिलेंगे ऑक्शन में क्योंकि वो नई टीम बनाएंगी वो।
बट देख अब देखने में अच्छा रहेगा कि रिटेन किसको करेंगे, क्योंकि आप चार पांच प्लेयर तो रिटेन कर ही सकते हैं।
मुझे लगता है कि इशाक को रिटेन करेगी ज़्यादा पैसे दे करके, यही होने वाला है।
हाँ हाँ क्या है बिल्कुल,
वो आप कैसे छोड़ना थोड़ी चाहोगे ऐसे गेंदबाज को।
हम्म वही सही,
चलिए रेणुका सिंह ठाकुर की अगली गेंद, दाएं हाथ से राउंड द विकेट, बाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए स्टंप्स की लाइन में गेंद थी, उसको ड्राइव किया गेंद सीधे मिड ऑन के खिलाड़ी के पास, रन का कोई मौका नहीं। स्कोर अभी अड़तीस बिना किसी नुकसान के चार दशमलव दो ओवर की समाप्ति के बाद। सो शोभन सिंह जी कह रहे हैं कि मंदाना वर्सेस विराट का एक ही प्रॉब्लम है, स्पिनर के खिलाफ आउट हो, होना।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल सही कहा आपने, हमने स्पिनर के खिलाफ विराट को भी काफ़ी बार आउट होते हुए देखा है।
बट प्रॉब्लम पता है क्या है? प्रॉब्लम यह है कि Smriti Mandhana ऑफ स्पिनर्स पे आउट हो रही हैं और जो आपके विराट कोहली हैं वो ज़्यादातर आउट नहीं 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 भाई नहीं <laughs>
हम्म यहाँ बॉल्ट कर दिया है, नहीं यार भी स्टंप्स पे बॉल लगी थी।
नहीं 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 बैट से लग के पैड पे लगी थी बॉल।
ओ मेरे को लगा बेल्स की लाइट जल गई।
हाँ, भावुक हो रहे हैं,
<laughs>
चलिए माफ़ी चाहूँगा इसके लिए।
कतई भावुक हो रहे हैं भाई।
और मैं वो कह रहा था कि Smriti Mandhana जहाँ ऑफ स्पिनर्स पे ज़्यादा आउट हो रही हैं, विराट कोहली हैं जो लेग स्पिनर्स पे ज़्यादा आउट होते हैं, जैसे एडम जैम्पा।
हाँ बोलिए। मैंने ऑफ स्पिनर पे भी आउट होते हुए देखा उनको।
नहीं नहीं होते हैं, लेकिन ज्यादातर वो लेग स्पिनर्स पे होते हैं।
हाँ
एडम जैम्पा छह बार आउट कर चुके हैं उनको, आदिल रशीद भी आउट कर चुके हैं उनको।
आदिल रशीद लग, हाँ
तो लेग स्पिनर्स जो है ज्यादा परेशान करते हैं उनको हमेशा।
आदिल रशीद की तो एक ऐसी डिलीवरी आई थी वो जिसपे वो हक्के बक्के रह गए कि ये बॉल हुआ क्या।
हाँ यस, वो अभी तक याद है।
<laughs> उनका रिएक्शन देखा था आपने?
वो बाहर से पड़ के अंदर की तरफ आई लाइक ऐसे मुंह हो गया था उनका, मतलब ये क्या हुआ
बहुत अंदर आई थी वो। हाँ।
ये क्या हो गया।
फिलहाल आखिरी पांचवा ओवर है ये पावर प्ले का और दो फील्डर्स जो सर्कल के बाहर नजर आ रहे हैं, एक एक्स्ट्रा कवर पे और एक डीप मिड विकेट पे। तो अब चौका आएगा सीधे बैट से। एली तैयार है, चौदह गेंदों में चौबीस रन बना के रेणुका बहुत ही अच्छी गेंदबाजी अब तक करती हुई नजर आई है टीम के लिए। थोड़ा लेंथ की बॉल सॉफ्ट हैंड से कट किया, इस गेंद को रन लेना चाहती थी, मना किया वैद्या ने।
नहीं नहीं सही है, रन नहीं लिया।
रिस्की रन लेने की ज़रूरत ही नहीं है यहाँ पे। बहुत अच्छी शुरुआत आपको मिल गई है, एक ओवर में रन नहीं आएंगे तो फ़र्क नहीं पड़ेगा।
हाँ सही है, और क्या अच्छी शुरुआत मिल गई। और आप ऐसे रिस्की रन्स लेके अगर विकेट गवा देंगे तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। अट्ठाईस गेंदों में उनतालीस रनों की पार्टनरशिप ये हो चुकी है। मैं सौ रनों की ज़रूरत है अब आपको, बानवे गेंदें जो है अभी भी पड़ी हैं आपके पास, तो प्रेशर आप पे बिल्कुल नहीं है। रन गति का, रन गति आपकी अच्छी चल रही है, तो विकेट्स आप यहाँ पे नहीं गवाएंगे, तो ये काफ़ी आसानी से जो है टारगेट आप अचीव कर लेंगे। एलिसा हीली चौबीस रन बनाकर खेल रही है, फेस करेंगी रेणुका सिंह ठाकुर को। फिर से खेला है ऑन साइड की तरफ, भले इनसाइड एज थोड़ा सा लगा था, लेकिन एक रन लेने में कामयाब रही। और अब महज सिर्फ निन्यानवे रनों की ज़रूरत है, तो डबल डिजिट्स में ही जो है अब ये टारगेट आ चुका है। कल के मैच में भी हमने देखा था कि पहले ओवर में ही आप थ्री डिजिट से लेकर डबल डिजिट में आ गए थे, और यहाँ पर भी पावर प्ले के अंदर ही आपको जो है सिर्फ आ, एक आ, अच्छी शुरुआत तो मिली गई है। पाँच ओवर में आपने लगभग चालीस रन यहाँ पर बना ही लिए, तो इससे बढ़िया शुरुआत की उम्मीद आप नहीं कर सकते थे फॉर UP Warriorz. यहाँ पे डाउन द लेग बॉल है, बॉल जा रहा है फाइन लेग खिलाड़ी के पास, लेकिन एक रन लेने में कामयाब रहेंगे तब तक। तो पांच ओवर के बाद स्कोर है इकतालीस बिना किसी नुकसान के, और UP Warriorz ने एक ज़बरदस्त स्टार्ट जो है ले लिया है अपनी इस चेस के लिए। यहाँ पे सूर्यकांत तिवारी हैं, वो कह रहे हैं कि आरसीबी बनी ही है हारने के लिए। <laughs> जॉनी वर्ल्ड कह रहे हैं कि पावर प्ले के लास्ट ओवर में विकेट आएगा, और आकाश ब्लास्ट कह रहे हैं कि हमारे पास ऑप्शन है मतलब नहीं है, उससे कैसे करें यूज, कैप्टन खेलते हैं एग्जाम्पल। भाई मैं बिल्कुल नहीं समझ पा रहा हूँ कि वो क्या बोलना चाह रहे हैं, है ना, बिल्कुल नहीं समझ पा रहा हूँ क्यों कह रहे हैं।
मैंने भी पढ़ा था, मैं भी समझ नहीं पाया था, तो दोबारा कीजिए आप कमेंट और समाजने समझाने की कोशिश कीजिए कि आप क्या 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 कह रहे हैं।
हाँ बिल्कुल आप बिल... हम्म चलिए हम आ, और अच्छा वो कह रहे हैं कि कैप्टन के एग्जाम्पल और वो करें, मतलब एग्जाम्पल मतलब और मतलब आप कह सकते हैं कि क्या कहते हैं कि मतलब अगर मैं कैप्टन हूँ, अगर मैं अच्छा नहीं कर रहा हूँ, तो वो कह रहे हैं कि और भी ज़्यादा एक्सप्लोर करें कि आपको कैप्टन बना दिया जाए, या अगर कोई और है एक्सप्लोर, यस एक्सप्लोर किया जाए, यस
बढ़ाएं, समझ गया, छोड़िए। तो मैंने बढ़ाया ना कैप्टन के एग्जाम, कैप्टन को बढ़ाएं मतलब
बाय the way
एक्सप्लोर किया जाए।
एग्जाम्पल्स।
स्टार स्पोर्ट्स जो है वो विराट कोहली के पंद्रह साल आईपीएल में हो गए हैं, उसको सेलिब्रेट करने वाले हैं कल आठ बजे से।
वो आप ये कह रहे हैं सेलिब्रेट कर रहे हैं, वो पता नहीं कब से जो है उन्होंने वो चलाई हुई है, वो क्या था वो road to
मुहिम चल है, मुहिम।
हम्म
road to hundred centuries. ओ भैया बहुत कितनी पुरानी <laughs> अभी कहाँ तीस सेंचुरियां पड़ी हैं अभी उनके बाद।
वो अब भाई स्टार स्पोर्ट को व्यूअरशिप तो चाहिए ना, आईपीएल तो लाइव इस पे आएगा नहीं, तो व्यूअरशिप कहीं ना कुछ चाहिए ना, तो ऐसे ही लेंगे अब।
हाँ ये भी बात है, हाँ सही बात है बिल्कुल।
नए ओवर की शुरुआत, पहली गेंद सॉफ्ट हैंड से उसको शॉर्ट कवर फील्डर के पास खेला है, तेजी से एक रन भी पूरा कर लिया जाएगा। और वैद्या बहुत स्मार्ट काम कर रही हैं अभी तक, स्ट्राइक रोटेट करिए, जानते हैं हीली के अंदर वो काबिलियत है बाउंड्रीज निकालने की, और क्योंकि आखिरी ओवर्स है पावर प्ले का, तो यहाँ पे चाहेंगे कि कुछ रन्स जो है यहाँ पे निकल जाएं तो मज़ा ही आ जाएगा।
चलिए यहाँ पे अच्छा सवाल पूछा यार हरीश ने, would be interesting to see Maxwell in ODI after injury, what you all think when Bumrah and Pant would be able to recover themselves. Pant को तो आप भूल जाइए कि इस साल इस साल तो बिल्कुल नहीं खेलेंगे इस साल।
आप बुमराह को भी भूल जाइए, बुमराह भी इस साल नहीं खेलेंगे।
और बुमराह का आप ये देख लीजिए कि डब्ल्यूटीसी तक का तो टिकट उनका कट चुका है कि वो नहीं खेल रहे हैं डब्ल्यूटीसी तक, तो जो फाइनल जो होने वाला है जून में, अगर इंडिया खेलेगी तो वो फाइनल में नहीं खेलेंगे, अब तक तो यही सेट हुआ है। उसके बाद क्या होता है, क्या वो इंडिया को ज्वाइन कर पाएंगे वर्ल्ड कप के लिए, वो देखना बाकी है। लेकिन क्या अपने नॉर्मल बॉलिंग पे वो करा पाएंगे, क्योंकि अभी अभी इंजरी से आएंगे, टाइम लगेगा उनको अपनी नॉर्मल पेस में बॉलिंग कराने के लिए, नॉर्मल लेंथ में बॉलिंग कराने के लिए।
और भाई देखिए प्रॉब्लम ये है कि बैक इंजरी है, तो कितनी देर रह पाएंगे। फिलहाल उठा के गेंद को मार दिया है डीप मिड विकेट बाउंड्री की तरह, चौका मिल जाएगा।
चार रन।
बहुत देर से चौका नहीं आया था, तो on request on demand deliver किया है। चौके के साथ स्कोर हो जाएगा छियालीस रन्स बिना किसी विकेट के नुकसान के। प्रॉब्लम ये है कि एक बॉलर को एक बार बैक इंजरी हो जाती है ना, तो उसको क्रिकेट में रहना बहुत मुश्किल हो जाता है। और मुझे नहीं लगता कि अगर वापसी कर भी लेते हैं तो बहुत उनका एक्शन ही ऐसा है कि मुझे नहीं लगता वो अपने आप को
हम्म सारा कुछ एक्शन पे है।
बैक पे काफ़ी प्रेशर पड़ता है उनके,
फिट कर पाएंगे। बैक पे उनका बहुत प्रेशर होता है, तो I don't think कि वो ज़्यादा समय तक टीम में आप सर्वाइव कर पाएंगे। तो उनके लिए बेटर यही है, अपना करियर बना के रखना है ना, तो एक फॉर्मेट पकड़ लें और उसमें खेलते रहें।
यस, चलिए यहाँ पर फिर से आगे बढ़ के खेलना चाहती थी, लास्ट मोमेंट पे अपने बैट का जो है वो मुंह को खोला और किया थर्ड मैन की तरफ, और एक और बाउंड्री मिल जाएगी। तो लगातार दो बाउंड्रीज आती हुई और 5.4 ओवर के में ही इन्होंने 50 का आंकड़ा जो है वो छू लिया है।
छू लिया है।
तो भैया मैच जो है पूरा बना हुआ है आपके लिए, सिर्फ 89 रन्स की जरूरत है, वो भी छियासी गेंदों में। तो अब मुझे नहीं लगता कि आरसीबी के पास बिल्कुल भी चांस है यहाँ पे इस मैच में वापसी करने का।
बाय the way पीएसएल पे एक मीम आया अभी रिसेंटली, ग्राउंड के अंदर जो टाइम स्ट्रैटेजिक टाइम आउट होता है, उस टाइम आउट के दौरान सपाट विकेट पे रोलर चलाते हुए सुनाई दिए।
बताइए। हम्म हम्म
तो वो रोलर चला के क्या सवाल ये आया कि ऑलरेडी सपाट विकेट है और रोलर चला के क्या हेमा मालिनी के गाल बनाना चाहते हैं?
ओ बाउंड्री। अरे यार पाकिस्तान, भैया पाकिस्तान में विकेट मैं बता रहा हूँ, आप जब बाबर आजम खेलते हैं तो उनके लिए बनते हैं, जब रिजवान खेलते हैं तो उनके लिए बन जाते हैं, क्योंकि सपाट विकेट चाहिए। You don't want कि आपके जो स्टार बल्लेबाज हैं वो जो है आउट हो जाए।
हम्म
लेकिन यहाँ पर एलिसा हीली जो है वो इम्प्रोवाइज करती हुई और खेला है रिवर्स स्वीप, और फिर से थर्ड मैन एरिया की तरफ एक और बाउंड्री मिल जाएगा।
Reverse sweep,
तो भैया एक और बाउंड्री मिल गई है और इसी के साथ स्कोर जो है हो चुका है चौवन बिना किसी नुकसान के।
hat-trick of boundaries, hat-trick of boundaries देखने का मौका मिला और चौवन रन की पार्टनरशिप इसे कहते हैं। देखिए वैद्या चाहती तो वो बड़ा हिट लगाने की कोशिश कर सकती थी, वो भी चौका मारने की कोशिश कर सकती थी, लेकिन वो जानती हैं कि हीली के अंदर वो काबिलियत है इस समय और वो अच्छे टच में है, अच्छे फॉर्म में है और उनको टीम में रखना, यहाँ पे स्ट्राइक पे रखना ज़रूरी है, इसलिए स्ट्राइक दिया और इस बार कदमों का इस्तेमाल किया।
है मैं तो खा
अनफॉर्चुनेट कनेक्ट नहीं हुआ, लेकिन मिसफील्ड हो जाएगी। जहाँ पे एक भी रन नहीं मिलना चाहिए था वहाँ सिंगल मिल गया।
नहीं नहीं वो वो अभी नहीं आ रही, वो
स्ट्राइक अपने पास रखेंगी हेली, ओवर की समाप्ति भी हो जाएगी। पावर प्ले की समाप्ति छह ओवर में बनाए हैं UP Warriorz ने पचपन बिना किसी विकेट के नुकसान के। And it is time for strategic time out.
यहाँ पर एक यूज़र है ये भाई I hate love के नाम से, बुमराह के बिना क्या एमआई अब की बार प्लेऑफ में तक भी पहुंच पाएगी?
और
बिल्कुल पहुंच सकता है क्योंकि जोफ्रा आर्चर आ चुके हैं।
अपनी राय दीजिए।
जोफ्रा आर्चर आ चुके हैं तो बॉलिंग में अगर आपके लिए बुमराह नहीं है तो जोफ्रा आर्चर जैसा फायर पावर आपके पास आ चुका है।
देखिए मैं आपको एक चीज़ बताऊं, जोफ्रा आर्चर कोई फंदे खानी है, आईपीएल में चले नहीं है वो, राजस्थान के साथ खेले थे ना, तो
हम्म
उन्होंने जितने आईपीएल खेला है अब तक
इतना कुछ, हाँ
नहीं, मेरे को लगता है चलेंगे, चले
दस में से एक मैच में उनका गेंदबाजी चलता है,
वही मैंने उनको जितने बार भी देखा है ना, वो चले नहीं है।
चलेंगे चलेंगे इस बार चलेंगे मेरे को लग रहा है।
तो एमआई ज़रूरी नहीं आपकी फेवरेट टीम है तो बिल्कुल चल जाएंगे।
नहीं नहीं मैं तो कह रहा हूँ चलेंगे वो,
मैं कहूँगा कि इस बार भी नहीं पहुँचेंगे प्लेऑफ में। और बताइए, चलिए आप मेरी प्रेडिक्शन आपकी प्रेडिक्शन चले गए पहुँचेंगे, ठीक है हम चलिए।
नहीं पहुंचेंगे, प्लेऑफ में पहुंचेंगे। हाँ चले पहुंचेंगे, बिल्कुल पहुंचेंगे इस बार, इस बार पहुंचेंगे, बिल्कुल पहुंचेंगे। बुमराह ऐड के लिए ठीक है लेकिन क्रिकेट खेलने के लिए ठीक नहीं है।
या लेकिन जैसा कि यूवी भाई ने भी कहा था कि बुमराह का जो करियर है अब थोड़ा छोटा होने वाला है,
थोड़ा नहीं बहुत छोटा हो जाएगा,
तो उस स्थिति में अब बुमराह को अगर लंबे समय तक क्रिकेट खेलना है तो मेरे ख्याल से अब आईपीएल से दूर होना पड़ेगा उनको, अगर इंडिया के
बहुत छोटा हो जाएगा।
नहीं हो
किसी एक
लिए ही
सकता।
फॉर्मेट को उनको छोड़ना ही
ए, एक बात बता एक बात
छोड़ना पड़ेगा।
पड़ेगा, doesn't matter
बता दूं, एक
हम्म
which format it will be.
एक बात तो आप लिख के लीजिए, आईपीएल से दूर वो हो ही नहीं सकते।
हम्म
मैनेजमेंट उनको इंजेक्शन मार मार के खिलाएगा। जब इतना इन्वेस्ट किया होता है ना किसी ने, तो या तो वो करेंगे कि आप टीम से बाहर चले जाइए, या तो अगर आप इतना पैसा ले रहे हैं तो आपको खेलना पड़ेगा अगर आप फिट है तो।
तो फिर हम्म क्योंकि आप मिचेल स्टार्क की तरह बन जाइए, आप कुछ ही मैचेस आप अपनी टीम के लिए खेलेंगे, बाकी रेस्ट लेंगे, आप ये कर सकते हैं आप।
नहीं आप यार वो ऑस्ट्रेलिया वाला है, वो मना कर सकता है, इंडिया में आप ऐसे मना नहीं कर सकते। अगर आप आप देखिए कि आ, आप रेस्ट की बात करते हैं, विराट कोहली जो है इंडिया की सीरीज से रेस्ट ले लेते हैं, लेकिन आईपीएल में सारे के सारे मैच खेलते हैं।
वो तो उनकी अपनी पसंद है यार, आईपीएल कौन छोड़ना चाहेगा।
यार वो पस, भाई ब्रो पसंद की बात नहीं होती है, पसंद तो है ही, लेकिन मैनेजमेंट की भी बहुत वो होती है।
हाँ
मैं आयुष भाई की बात में एडिशन कर देता हूँ।
हम्म
अभी बीच में एक सवाल यही आया था कि क्योंकि आईपीएल के तुरंत बाद वर्ल्ड कप खेलना है, टेस्ट चैम्पियनशिप खेलनी है, तो वर्कलोड को एडजस्ट करने के लिए कहा यह गया था कि हम टीम ओनर्स से कहेंगे कि वो अपने जो मेन प्लेयर्स हैं, जो खेलेंगे ही खेलेंगे जिनका पता है, उन पे से वर्कलोड कम करें और उनको सारे मैचेस ना खिलाया जाए।
हम्म
हम्म
टीम ओनर्स ऐसा क्यों करेंगे मतलब?
तो टीम ओनर्स ने उसके जवाब में सीधा सीधा जवाब दे दिया था कि ऐसा कोई सीन नहीं है
हाँ वही तो
नहीं है क्यों, जब इतना पैसा इन्वेस्ट किया तो वो क्यों करेंगे भाई?
तो अब बीसीसीआई के पास है कि आप अपने खिलाड़ी को बचा लें।
भाई, फ्री में टीम नहीं ली है, बीसीसीआई को पैसा दिया है, और जब पैसा दिया है तो पैसा ले वसूलेंगे पूरा, ऐसा खेल नहीं है
नहीं हाँ पैसा दिया है, खेलेंगे भी बिल्कुल। तो वो आपको बुला के खिलाएंगे कि भैया खेलो हमारे लिए, तो वो खिलाएंगे, खेलेंगे।
तो ऐसा नहीं हो सकता कि बीसीसीआई या बुमराह को जैसे पता है कि इनका करियर अगर हमें बचाना है तो इस खिलाड़ी को आप बाहर कर दो, आप खाली इंडिया के मैचेस खिलाओ, वनडे और टेस्ट।
भाई। यकीन मानिए अगर ये ऐसा करना शुरू कर देंगे तो ये हालत वेस्ट इंडीज़ वाली या पाकिस्तान वाली हो जाएगी। आपको याद है वेस्ट इंडीज़ का एक समय ऐसा था जब वो इंटरनेशनल मैचेस को छोड़ के आईपीएल खेल रहे थे, वो कभी पीएसएल खेल रहे थे,
बिल्कुल टॉप पे रहती थी। अच्छा, वो उस समय बात कर रहे हैं, चलो ठीक है,
हम्म हम्म
कभी कुछ खेल रहे थे। यहाँ तक कि कायरन पोलार्ड से कहा जाता था भाई कप्तानी करो, वो कहते नहीं भाई हमें खेलना नहीं है इंटरनेशनल मैच, हम लीग्स खेलेंगे, क्योंकि वहाँ पैसा उनको मिल रहा था।
वही
पैसा मिल रहा था।
और similarly for Pakistan as well, लोग प्लेयर्स ने रिटायरमेंट लेना शुरू कर दिया था ये देखते हुए कि भैया हम रिटायरमेंट लेने के तैयार हैं, हम लीग्स खेलेंगे बाहर की, वो ज़्यादा बेटर है क्योंकि आपने तो पैसा देना नहीं है।
बाहर की लीग में जाएंगे पैसे कमाएंगे। हाँ, ये सबसे ज़्यादा तो वेस्ट इंडीज़ के साथ ही हुआ है।
हाँ, वेस्ट इंडीज नहीं खेला है,
तो यही प्रॉब्लम है यहाँ पे भी। अगर ऐसा डंडा शुरू कर दिया तो दे आर अफ्रेड कि ऐसा होना शुरू हो जाएगा, players will say we are taking retirement, और जो एक आध सीरीज़ भारतीय टीम जीत पाती है ना वो उससे भी फिर जीतने से रह जाएगी।
चलिए, तो यानी बुमराह का करियर होगा छोटा, आईपीएल भी खेलेगा, सब खेलेगा, उसके बाद इंजरी से देखते हैं क्या, पहले तो इंजरी से कैसे वो उभरते हैं वो देखना होगा।
वो देखना बाकी है यार। चलिए यहाँ पर अब
हाँ, थैंकफुली उनकी सर्जरी बहुत अच्छी हुई है, सक्सेसफुली उनकी इंजरी हो गई है। अब टाइम यह है कि वो रिकवर कितने टाइम में करेंगे ये देखने वाली बात है। और क्योंकि बैक की सर्जरी है तो I don't think इतनी आसानी से होगा। कपल ऑफ सर्जरीज है, बल्कि एक तो उनके पैर की सर्जरी है और एक बैक की सर्जरी है। और बीइंग अ बॉलर इतना आसान नहीं होता सर्वाइव करना, फिटनेस मेंटेन करना। फिलहाल पहली गेंद को कट कर दिया है बाउंड्री की तरफ, एक्स्ट्रा कवर पे फील की जाएगी, डीप पॉइंट और एक्स्ट्रा कवर के बीच में फील की जाएगी, एक सिंगल मिलेगा, छप्पन हो जाएगा बिना किसी विकेट के नुकसान के। और ब्रिलियंट शोकेस ऑफ बैटिंग है इस समय ओपनर्स की तरफ से, कोई रिस्क नहीं लिया है, एक भी शॉट रिस्क ही नहीं था कि हवा में खेल दिया, क्या छूट गया या चौका चला गया।
बिल्कुल रिस्क नहीं था सही में।
गैप्स निकाले हैं, अच्छी बॉल का वेट करा है और रन्स बनाते हुए नजर आ रहे हैं। तो I am loving the way these both openers are performing for UP Warriorz.
और सबसे अच्छी बात यह है कि एलिसा हीली अगर एग्रेशन में खेल रही हैं तो देविका वैद्या ने बोली कि चलिए मैं सिंगल डबल्स लेके खेलती हूँ, आप अपनी दूसरी तरफ से जो है आप पारी को जो है आगे बढ़ाइए, तो अच्छी बात है।
हमें इतना मज़ा आ रहा था ना जब RCB की ओपनिंग स्टैंड स्टार्ट हुई थी, एक तरफ से रन बढ़ रहे थे और हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ऐसा ही कुछ चलता रहेगा।
यस हम्म यस
सो, अगर वहाँ पे वो स्ट्राइक रोटेट करके उनको स्ट्राइक देती रहती जब तक वो बैटिंग कर रही थी, जब तक वो आउट नहीं होती, तो मज़ा आता रहता।
करेंगे
फिलहाल स्वीप किया गेंद को डीप मिड विकेट की तरफ, इस बार स्क्वायर लेग बाउंड्री के पास से फील्डर आएंगे, उसको फील्ड करके थ्रो करेंगे, एक सिंगल और मिल जाएगा। एक और सिंगल के साथ यूपी वॉरियर्स सत्तावन पे पहुंच गए हैं। So they are not at all worried about anything now.
Because the damage is done. हमने बात करी थी कि छः ओवर में 40 से 50 रन, एक wicket is the successful score.
बिल्कुल हो चुका है, Success
यहाँ पे उन्होंने विकेट नहीं गवाया और 50 से ऊपर रन बनाए, तो पचपन रन उन्होंने छह ओवर में बनाए।
रन बना लिए।
This match is gone from RCB's end now.
बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ पर जो है अब बहुत बड़ा स्टार्ट मिल चुका है।
Shot,
कवर्स के रीजन में एक और शॉट लगाया और चार रन जाएगी, तो एक्स्ट्रा कवर की तरफ से एक चौका और मिल जाएगा। और आउटसाइड ऑफ स्टंप पे ज्यादा बॉल कराई गई थी, लेकिन कदमों का इस्तेमाल किया, उस गेंद तक जो है बैट को लगाया और जबरदस्त शॉट लगाया। यहाँ पे टो एंड से लगा हुआ शॉट था ये, बिल्कुल मिडल ऑफ द बैट से नहीं लगा हुआ था, फिर भी इतना पावर जनरेट करती है एलिसा हीली और आ, बाकी जो मदद है वो आपकी आउटफील्ड ने करी दी, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त जा रही है। इकसठ हो चुका है स्कोर छः दशमलव तीन ओवरों के बाद, और अब एलिसा हीली जो है वो तिरतालीस रनों पे पहुंच गई है। अब क्या कोई फिर से फ्लाइटेड डिलीवरी थी, अच्छी बॉल थी और वाइड नहीं होगी, ये उनको भी पता है।
ये अच्छा बॉल था, बहुत अच्छा बॉल।
एलिसा हीली भी थोड़ा सा अपसेट है कि इस बॉल को मार सकती थी वो, लेकिन उनको उन्होंने जो है जाने दिया। इस ओवर में अभी तक छह रन आ चुके हैं, स्कोर अभी भी इकसठ ही है और एलिसा हीली जो है महज सात रन दूर है अपने पचास रनों से। तो तैयार है फिर से पांचवी बॉल के लिए, फिर से स्वीप कर दिया है, फाइन लेग बाउंड्री की तरफ बॉल जा रही है और कोई नहीं है वहां पे, तो एक और चौका मिल जाएगा।
कोई नहीं है भाई,
तो दूसरा चौका इस ओवर का, स्कोर हो चुका है पैंसठ और एलिसा हीली इस चौके के साथ पहुंची सैंतालीस पे। वंडरफुल बैटिंग, सेफ बैटिंग और इफेक्टिव बैटिंग।
पंद्रह ओवर का चेज लेके चल रहे हैं। जिस तरह बैटिंग कर रही है ना, क्लियरली दिख रहा है कि ये उन्होंने एम किया है कि पंद्रह ओवर में हमें चेज़ करना है और बैटिंग उसी हिसाब से चल रही है।
ओ बिल्कुल बिल्कुल,
ऐसे नहीं है कि पंद्रह ओवर में चेज़ करना है तो लप्पे चला लो, शॉट लगा लो।
हम्म यस,
यहाँ पे बहुत ज़्यादा कैलकुलेट करके हर ओवर में नौ रन को एम कर रही हैं और आराम से उसको अचीव कर भी रही हैं। एक आध ओवर खाली रहा भी है तो उसका कोई फ़ायदा मिला नहीं है।
फायदा मिला नहीं है,
फ्लाइटेड डिलीवरी यॉर्कर लेंथ की थी, ड्राइव किया, मिसफील्ड हुआ है, पीछे फील्डर मौजूद है, सिंगल मिलेगा। ओवर की समाप्ति हो जाएगी। स्ट्राइक अपने पास रखेंगी हेली। अड़तालीस पे है, छब्बीस गेंदों का सामना किया है और सात ओवर के बाद छियासठ है स्कोर, बिना किसी विकेट के नुकसान के। नौ रन की जो स्ट्राइक रेट, जो रन रेट है उसको बरकरार रखने में कामयाब है।
बरकरार कर रहे हैं। बिल्कुल, बहुत ही अच्छी बैटिंग जो है अभी कर रही है। तो राज, ये मैच भी जाता हुआ ही दिख रहा है फिर से आरसीबी के हाथों से,
बिल्कुल खराब, मतलब हाँ आरसीबी के हाथों से भी और वन साइडेड होता जा रहा है।
वन साइडेड होता जा रहा है
तो यार इस डब्ल्यूपीएल में ज़्यादा मुकाबले देखने को नहीं मिले जो कांटे के और रोमांचक हो।
यार। अभी वही है ना,
उसकी उम्मीद में हम सब मतलब बैठे हुए हैं कि कब देखने को मिले, मिलेगा।
ठीक है,
रविचंद्रन अश्विन के बाय द वे सबसे ज़्यादा फाइवर्स हो गए हैं थर्टी टू। उन्होंने एंडरसन को टैली कर लिया है, उनके भी थर्टी टू है, उनके भी थर्टी टू है,
थर्टी टू
अश्विन के भी तो थर्टी टू हैं।
आज हुए हैं थर्टी टू उनके, और एंडरसन के भी थर्टी टू हैं।
आज हुए थर्टी टू।
और उसके अलावा हाईएस्ट विकेट टेकर बन गए हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ फॉर एन इंडियन बॉलर।
बहुत सही।
113 विकेट उनके नाम हो गई है, इससे पहले 111 अनिल कुंबले के नाम थी, तो उसको पछाड़ दिया है।
लेकिन उनके फाइव विकेट हॉल ज़्यादा हैं शायद अनिल कुंबले के।
किन के? नहीं,
यस, क्योंकि वो दूसरे नंबर पे थे जब उनका नाम आया था।
आज टॉप पे आ गए हैं भाई 32।
नहीं, थर्टी टू के बाद भी नंबर दो पे ही नाम आ रहा था आज उनका।
हाँ, अनिल कुंबले का पहले आर था, वो मैंने भी देखा था।
अनिल कुंबले का पहले आ रहा था उसमें। देख लीजिए कि कितने उनके फाइव विकेट हॉल हैं। चले यहाँ पे, अरे ले भाई,
दाएं हाथ से ओवर द विकेट स्वीप करना चाहती थी, लेकिन लेग स्टंप के बाहर गेंद थी, इसलिए बल्ले पे भी नहीं लगी और गेंद सीधा
ठीक है, चौका आना चाहिए यार,
चौका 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 भाई चौका
फाइन लेग की ओर चौके के लिए। तो रन हो जाएंगे यहाँ पे सत्तर, और लेकिन ये लेग बाइज के रन दिए गए, इसका मतलब बल्ले पे गेंद नहीं लगी थी, स्वीप तो किया था तो बल्ले के नज़दीक से गेंद निकली थी।
नहीं लगी है,
सत्तर बिना किसी नुकसान के स्कोर होता हुआ यूपी की टीम का सात दशमलव एक ओवर की समाप्ति के बाद। तो ऑलमोस्ट दस की रन गति से ये रन चेस चलता हुआ। इस बार फ्लाइटेड गेंद थी ऑफ स्टंप पे, उसको पुश किया मिड ऑन लॉन्ग ऑन पे, वहां खिलाड़ी मौजूद हैं, इसलिए एक रन मिला। इकहत्तर हो जाएगा यूपी का स्कोर सात दशमलव दो ओवर की समाप्ति के बाद। यहाँ पर जीतने के लिए अड़सठ रनों की आवश्यकता है, तो ये तो बहुत इजी होने वाला है यूपी के लिए।
बहुत इजी होने वाला है।
और फिलहाल हेली भी अर्धशतक की ओर चलती हुई, एक रन चाहिए उन्हें अपना अर्धशतक पूरा करने के लिए।
एक सौ पिचहत्तर के स्ट्राइक रेट से खेल रही हैं,
बिल्कुल बहुत धांसू पारी जिसे कहते हैं ना, वो चलते हुए इस समय।
सही में वो चल रही है यहाँ पर।
वैद्या के लिए ओवर की तीसरी गेंद, सोलह गेंदों पे सत्रह रन बना करके वैद्या ओवर की तीसरी गेंद का सामना करेंगी। गेंदबाजी करने के लिए आई है Heather Knight, और खिलाड़ी बैकवर्ड पॉइंट पे भी है, शॉर्ट थर्ड पे भी है। दाएं हाथ से राउंड द विकेट, इस बार उठा के मारा गेंद सीधे शॉर्ट एक्स्ट्रा कवर के खिलाड़ी से ऊपर से डीप एक्स्ट्रा कवर बाउंड्री की ओर चौके के लिए।
गुड शॉट यार, बहुत ही ज़बरदस्त बॉल। और ये जो है चौका जो है ये काफ़ी मतलब कॉन्फिडेंस देखा देविका वैद्य को, क्योंकि काफ़ी देर से शांत थी वो, सिंगल डबल्स ही ले रही थी, लेकिन यहाँ पर उनको जैसे ही पता चला कि उनको रूम मिल रहा है और उनके स्लॉट में बॉल है तो उन्होंने फ़ायदा उठाया और ये बॉल जो है वो वाइडिश लॉन्ग ऑन वाली बाउंड्री पे जो है गई है।
सही कह रहे हैं आप।
फिर से ड्राइव किया है, लेकिन बॉल जो है अब इस बार पॉइंट फील्डर के पास ही जा पाएगी, कोई रन नहीं मिलेगा। स्कोर अभी पिचहत्तर और इस ओवर की अभी चार गेंदें हो चुकी हैं। लास्ट चौदह बॉलों में तैंतीस रन आए, तो आप समझ सकते हैं कितनी ज़बरदस्त बल्लेबाजी एलिसा हीली की तरफ से हुई है, क्योंकि वैद्य ने तो काफ़ी टाइम बाद एक बाउंड्री जो है लगाई है। पांचवी बॉल के लिए तैयार, फिर से उसको ड्राइव किया है, लेकिन वहां पे शॉर्ट एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौजूद, कोई रन नहीं मिलेगा इस बॉल पे भी।
जो फाइवर्स की हम बात कर रहे थे, सबसे ज़्यादा फाइवर्स की, वो एक्टिव बॉलर्स में है जो अभी है, उसमें एंडरसन और रविचंद्रन अश्विन टॉप पर है बत्तीस बत्तीस के साथ।
अच्छा, आप एक्टिव बॉलर्स की बात कर रहे हैं। अश्विन है, ओके।
हालांकि हाईएस्ट जो है वो तो मुथैया मुरलीधरन के नाम है, सड़सठ सड़सठ सड़सठ, नहीं करा सकते।
वो तो वो तो वो वहां तक तो नहीं पहुंच पाएंगे।
सैंतीस उसके बाद शेन वॉर्न का है, लेट शेन वॉर्न। उसके अलावा
शॉट
इस बार कवर के खिलाड़ी के ऊपर से मारा है गेंद सीधा डीप कवर में चौके के लिए। ऑफ स्टंप के बाहर थी गेंद फ्लाइटेड,
उमेश्वरी परफॉर्मेंस।
सही में
और जिसको ड्राइव किया कवर्स के ऊपर के खिलाड़ी, कवर्स के खिलाड़ी के ऊपर से। तो बिल्कुल काफ़ी अच्छा शॉट था ये, बॉल देखा और उसको सही तरीके से प्लेसमेंट भी कर दी खिलाड़ी देविका वैद्या ने। कमाल का शॉट।
बहुत ही ज़बरदस्त शॉट और अब देविका वैद्या भी जो है वो एग्रेशन से भरे शॉट्स खेल रही है और उनको एग्जीक्यूट बहुत अच्छे तरीके से कर रही हैं। जिस तरीके से हमने दोनों शॉट्स देखे थे, एक जो था वाइडिश लॉन्ग ऑन की तरफ जो है बाउंड्री लगी थी और अब ये जो शॉट लगाया है एक्स्ट्रा कवर के थ्रू, तो आ, बहुत ही अच्छी आ, जो है शॉट्स लगाई हैं, बिल्कुल कॉन्फिडेंस मिल रहा है दूसरी तरफ से।
ये कॉन्फिडेंट मिल रहा है ना, साथ ही बैटर से कॉन्फिडेंट मिल रहा है, साथ ही बैटर से सपोर्ट मिल रहा है, तो वो रन बना रही हैं।
यस, हाँ, हम्म,
अगर कॉन्फिडेंट नहीं मिलता तो वो रन नहीं बनाती। और ये कॉन्फिडेंट कैसे आया?
नहीं,
आप लगातार सिंगल ले रही थी, आप बॉल को मिडल कर रही थी, स्ट्राइक को रोटेट कर रही थी, तो आपके ऊपर से प्रेशर हट रहा था और सामने वाली बैटर रन बना रही थी।
हम्म,
तो जब सामने वाली बैटर जब रन बना रही है तो रिक्वायर्ड रन रेट की कोई टेंशन नहीं है, स्कोर बनाने की कोई टेंशन नहीं है, तो आप फ्री माइंड से खेल पा रहे हैं और यही रिजल्ट यहाँ पे रहा।
<laughs>
राज का बड़ा इनोसेंट सा एक सवाल था।
बता दो, बता दो।
छोड़िए, रहने दीजिए।
नहीं नहीं नहीं, वो ऑन एयर वाला नहीं है।
अच्छा, ऑन एयर वाला नहीं है, चलो बाद में बता।
चले यहाँ पे बॉलिंग कराने के लिए अब रेणुका सिंह ठाकुर फिर से आई हैं, फेस करेंगी एलिसा हीली और इसी सिंगल के साथ 50 रन जो है अपने पूरे कर लिए हैं यहाँ पर एलिसा हीली ने। डब्ल्यूपीएल का उनका भी पहला आज जो है पचासा यहाँ पर लगा है, उनतीस गेंदों में 50 रन लगाए हैं और 80 स्कोर हो चुका है 8.1 ओवरों के बाद।
पचासा
महज 60 रनों की जरूरत है अब तो, सॉरी अब तो 59 रन की जरूरत है सिर्फ 72 गेंदों में, 72 गेंदों
औपचारिकता बाकी है भाई। पंद्रह, मैंने सोलह ओवर का चीज़ कहा था, ज़्यादा कह दिए थे, ये पंद्रह ओवर का ही चीज़ है।
सही।
जिस अंदाज में परफॉर्मेंस चल रही है, पचास पूरे किए उनतीस गेंदों में, शानदार परफॉर्मेंस UP Warriorz का चलता हुआ।
हम्म,
CB TV चैनल पे जितने भी लोग हमें सुन रहे हैं, अगर आपको हमारी ये कवरेज पसंद आ रही है तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि एक साथ मिलकर लाइक का बटन दबा दीजिए। सौ से ऊपर लोग हमें सुन रहे हैं। इस बार पुल किया है गेंद को, डीप मिड विकेट की तरफ गेंद जा रही है, एक सिंगल मिलेगा और वैद्य ने अपना काम किया, सिंगल ले लिया। अब स्ट्राइक आ गई है हीली पे और उनका काम जो है शुरू होता हुआ।
बिल्कुल उनका काम जो है यहाँ पर शुरू होता हुआ और महज अट्ठावन रनों की जरूरत है। बहुत ही एक्सप्लोजिव पारी यहाँ पर खेली है आज एलिसा हीली ने, जिसके लिए वो जानी भी जाती है। नेचुरल गेम ही उनका ये है कि आ, आपको एक अच्छी शुरुआत देंगी पावर प्ले में, ताकि एक फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग सेट हो जाए। तीसरी बॉल के लिए तैयार, आगे बढ़ के खेला एक्स्ट्रा कवर्स की तरफ और एक चौका मिल जाएगा।
ओ हो हो हो
तो अब वो बिल्कुल नहीं रुकने वाले हैं, क्योंकि 50 का आंकड़ा उन्होंने पूरा कर लिया है। बहुत जल्दी अब वो मैच खत्म करने का जो है ट्राई करेंगे और उसकी शुरुआत अभी इस चौके से हो चुकी है। आ, कदमों का अच्छा इस्तेमाल किया और कितना जबरदस्त शॉट था यार राज, मतलब हम सबके मुंह से जो है वाओ जो है निकला है
बिल्कुल ऑफ स्टंप, लेग स्टंप की ओर शफल किया था, ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद थी फ्लाइटेड, उसको कवर्स के खिलाड़ी के ऊपर से ड्राइव किया था, मतलब गेंद बल्ले पे आई और एकदम से रॉकेट के माफिक निकल गई।
सही में।
और भाई शॉट है,
इस बार फिर से उठा के मारा गेंद सीधे मिड विकेट बाउंड्री की तरफ चौके के लिए।
ये मजाक हो रहा है भाई, मजाक कर रहे हैं बिल्कुल।
तो अब तो भैया हीली सबको खत्म कर दिया।
इंग्लिश इंग्लिश में कहते हैं टॉइंग कर रही है बॉलिंग के साथ, हिला रही है बिल्कुल अच्छे तरीके से।
ये हिला रही है, हिला रही हैं, झुला रही हैं। 89 हो गया स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान के। <laughs> नहीं नहीं 89
89
इस बार बॉल थी स्टंप्स की लाइन में फ्लाइटेड, उसको फ्लिक कर दिया था और गेंद सीधा हवा में मिड विकेट की तरफ <clears throat> निकल गई थी। तो यहाँ पे कमाल की बल्लेबाजी एलिसा हीली के बल्ले से आते हुए।
बहुत ही बहुत ही जबरदस्त बॉलिंग बैटिंग।
<laughs> चलिए ओवर की अगली गेंद, ओवर की पांचवी गेंद को लेकर चलेंगी। दाएं हाथ के over the wicket, short ball थी, उसको पुल किया, एक और चौका मिल गया यहाँ पे डीप मिड विकेट के इलाके में।
ओए ले फिर चौका, एक और चार रन।
तो वहां पे तो लगातार तीन चौके।
एलिसा हीली ए, ए, वो Ellyse Perry भी कह रही है कि अब तो मैं डाइव लगा के फील्डिंग करूंगी नहीं, कर लो कर लो जो करना है।
बचा लिया इसको मैंने।
उन्होंने इतना डाइव कर करके अपनी फील्डिंग रो, रोक ली है, रन खोल लिए हैं।
भाई ये रियल नहीं है, रियल नहीं है, गिर गया।
क्यों भाई?
चलिए यहाँ पे चौका मिल चुका है, एलिसा हीली बासठ रनों पे पहुंच गए।
69 हो गया, स्टिल ग्रेट नंबर, but ये रियल नहीं है।
Pretty good number. Thirty two balls पे बासठ रन बनाए। देविका वैद्य जो है छब्बीस रन बनाकर खेल रही हैं।
यार यूट्यूब पुश करता है फिर वो नीचे चला जाता है।
चलिए तीन लगातार बाउंड्रीज आई हैं यहाँ पे।
क्योंकि कमेंट्स की संख्या भी नहीं थी और लाइक भी नहीं थी, तो बहुत करेंगे बात।
ओ यहाँ पे inside edge, five leg boundary की तरफ एक और बाउंड्री मिल जाएगी। तो लगातार चार चौके आए हैं इस ओवर में। 18 रन का ओवर ये गया है। Smriti Mandhana की शक्ल जो है ऐसा लग रहा है कि वो भी कहीं सीरियसली ऐसा लग रहा है कि वो रोना पड़े, क्योंकि इतना बहुत खराब हो रहा है।
नहीं, एक बार आउट होके पिछले मैच में गई थी तो उनकी आंखें नम थी। मतलब
अब तो और भी ज्यादा नम होंगी यार कि चार की चार मैचेस जो है आप हार गए हैं। लेकिन चलिए परफॉर्मेंस ऐसा है तो आपको यही उम्मीद होगी। नौ ओवर में सत्तानवे रन बन चुके हैं यूपी के, महज बयालीस रनों की जरूरत है अड़सठ गेंदों पे। तो ये तो मेरे को लग रहा है कि कहीं बारह या तेरह ओवर में पूरा मैच खत्म ही हो जाएगा जिस तरीके से रन पड़ रहे हैं।
देखिए एलिसा हीली जिस तरीके से अब बल्लेबाजी करती हुई दिखाई दे रही है, तो उस हिसाब से आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, बारह पंद्रह ओवर में ये मैच खत्म होता हुआ दिखाई देगा।
यार मैं तो कह रहा हूँ देविका वैद्य सिंगल लें और सिर्फ स्ट्राइक दें एलिसा हीली को, वो अपना सौ भी पूरा कर लेंगी।
आपको आपको कहने की जरूरत नहीं है, वो कर
मुझे लगता है कि
हाँ thank you thank you UV भाई, आपने मेरे को बता दिया, नहीं तो मुझे नहीं पता था।
रही है, उनको पता है यही करना। उनको पता है कि अगर अगले मैच में अगले मैच में <laughs> अगर अगले मैच में उनको चांस चाहिए ना तो उनको यही करना पड़ेगा।
<laughs> यही करना पड़ेगा।
अगर वो उल्टे सीधे शॉट मार के या आउट हो गई तो दोबारा उनको ओपन करने का मौका नहीं मिलेगा।
नहीं अब मिल जाएगा, अब तो उन्होंने कर दिया अप्रूव अपने आप को। सहरावत से तो अच्छा ही खेल लिया, तो सहरावत से तो मेरे ख्याल से ऊपर ही खिलाएंगे, सहरावत से तो ऊपर ही खिलाएंगे उनको।
हाँ ये भी है।
जूनियर बुद्धा वाइबा कह रहे हैं कि भैया एलिसा हीली एक्सप्लोजिव। जी हाँ, वो यहाँ पे हमें देखने को ही मिल रहा है कि एक्सप्लोजिव। क्या यहाँ पे टाइम आउट ले लिया गया है? क्योंकि नौ ओवर के बाद टाइम आउट लेते हैं।
अरे भाई पैसा बर्बाद, टाइम बर्बाद, सब कुछ।
सही में टाइम आउट यहाँ पर ले लिया गया है शायद, क्योंकि ले लिया था, ले लिया था।
नहीं, छह ओवर में हुआ था। हाँ
चलिए Ellyse Perry यहाँ पे बॉलिंग कराने के लिए आए। तीन सौ उनतीस मैचों में दो सौ इकतीस विकेट।
फिर ठीक है।
देविका वैद्या यहाँ पे बैटिंग करी, अच्छी बॉल यहाँ पे स्लो
ओ
ये ले
डिलीवरी थी,
भागो भागो भागो।
सिंगल मिल गया, सिंगल मिल गया भाई।
लेकिन Richa Ghosh बॉल को नहीं पकड़ पाई और एक सिंगल मिल गया। भैया सारी चीजें जो है ना वो आरसीबी के ऑपोजिट ही हो रही हैं।
<laughs>
और देखते हैं अब क्या करते हैं यहाँ पे, क्या और इससे ज़्यादा और क्या ही हो सकता है। एलिसा हीली तैयार है यहाँ पे फिर से फेस करने के लिए अपने ही हम वतन प्लेयर को, जो कि जिनका नाम है Ellyse Ellyse Perry, John Lewis coach हैं हेड कोच हैं। मेरे ख्याल से इंग्लैंड के लिए खेलते थे जॉन लुइस, ये ऑस्ट्रेलिया के ही हैं।
न्यू
ये बड़े बड़े देखे हुए लग रहे हैं।
नहीं नहीं, ऑस्ट्रेलिया के ही है, ऑस्ट्रेलिया ही है, ऑस्ट्रेलिया के लिए ही है।
जॉन लुइस शायद ऑस्ट्रेलिया के ही होंगे। जॉन लुइस ऑस्ट्रेलिया के हैं जो कि कोच हैं इस बार UP Warriorz के। दूसरी बॉल के लिए तैयार है Ellyse Perry, फेस करेंगी यहाँ पे एलिसा हीली। फिर से पुल किया है उस बॉल को, बॉल जा रही है डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ, लेकिन वहां पे इस बार फील्डर जो है प्रोटेक्शन ले रखा है उन्होंने और सिर्फ एक ही रन मिल पाएगा। स्कोर पहुंचा निन्यानवे बिना किसी नुकसान के।
तो just forty more runs needed now from here, 64 balls to go. It's going to be very interesting how UP Warriorz are going to perform from here.
England के थे जॉन लुइस, इंग्लैंड के प्लेयर थे।
खुशी की लहर है यूपी की टीम में, और क्यों ना हो,
बिल्कुल भाई,
ज़बरदस्त परफॉर्मेंस करती हुई। तीसरी गेंद इस बार डाउन द लेग साइड, ये वाइड सिग्नल हो गया अंपायर की तरफ से। सौ पूरे हो जाएंगे, सौ रन की पार्टनरशिप दोनों बल्लेबाजों के बीच में, ज़बरदस्त शानदार।
बहुत जबरदस्त, शानदार, दमदार और भी जबरदस्त, कुछ भी करते रहिए, कुछ भी किए,
वो क्या था, ज़बरदस्त, ऐसे ही कोई डायलॉग था ना उनका, शानदार, मज़ेदार, ज़बरदस्त।
बहुत ही ज़बरदस्त पारी यहाँ पर देखने को मिल रही है। दोनों ही बल्लेबाजों के बीच में सौ रनों की जो है पार्टनरशिप हो चुकी है और अभी भी उनतालीस रनों की ज़रूरत है आ, सिर्फ चौंसठ गेंदों में, तो मेयर फॉर्मेलिटीज़ ही बची हैं अभी तो फॉर UP Warriorz. Ellyse Ellyse Perry तैयार हैं, फिर से खेला है मिड विकेट दिशा की तरफ और एक रन लेने में कामयाब रहेंगी वैद्या। स्कोर बढ़ता हुआ 101 पे, वैद्या पहुंच चुकी है 27 रनों पे, वहीं एलिसा हीली जो है सड़सठ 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 रनों पे खेल रही हैं।
सड़सठ सड़सठ सड़सठ।
अभी भी अड़तीस रनों की ज़रूरत है और अगर हम इनके स्ट्राइक रेट की तरफ देखें तो मुझे लग रहा है 190 का स्ट्राइक रेट है एलिसा हीली का, क्योंकि ऑलमोस्ट डबल खेल रही हैं। 34 इंटू टू सिक्सटी एट होता है, लेकिन वो अभी 67 पर खेल रही हैं। तो ज़बरदस्त पारी यहाँ पर एलिसा हीली के बल्ले से निकलती हुई। चौथी बॉल के लिए तैयार है इस ओवर की एलिस पेरी। थोड़ी सी छोटी डिलीवरी थी, ठीक से कनेक्ट नहीं कर पाई और बॉल जो है डीप मिड विकेट फील्डर के पास जाएगी।
अरे यार ये कनेक्ट नहीं हुई यार।
एक रन यहाँ पर भी मिल जाएगा। स्कोर हुआ 102 बिना किसी नुकसान के, सैंतीस रनों की जरूरत जीतने के लिए।
एलिस पेरी भी सोच रहे होंगे कहाँ फंस गई यार मैं, मतलब इतनी क्वालिटी ये प्लेयर है, बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मर रही है बिग बैश लीग्स के अंदर, तो अनफॉर्चुनेट है ये आरसीबी की टीम में जाके फंस गई है और परफॉर्मेंस इनकी भी डाउटफॉल हो रही है।
सही बात। हम्म नहीं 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 आउट होंगे ये, पूरा दस विकेट से जीतेंगे भाई ये।
अरे सौ के ऊपर पार्टनरशिप हो गया यार, पंद्रह ओवर का चीज़ है भाई, सोलह का नहीं, मैंने सोलह प्रेडिक्ट किया था।
ओवर की अगली गेंद स्टंप लेग स्टंप पे थी, उसको फ्लिक किया, गेंद सीधे मिड विकेट के खिलाड़ी के पास। रन का एक मौका था और एक रन पूरा भी किया।
ले लिया,
103 पे बिना किसी नुकसान के यूपी का स्कोर होता और जीतने के लिए महज 36 रनों की आवश्यकता।
आप ये देखिए
आरसीबी की टीम एक और मुकाबला बड़ी आसानी से हारते हुए दिखाई दे रही है।
बॉलर्स की पिटाई हो रही है और इनफॉर्म बॉलर एलिस पेरी को अब गेंदबाजी थमाई गई है जब मैच खत्म हो गया।
सही बात। हाँ बिल्कुल।
चलिए ओवर में अभी भी अंतिम गेंद आना बाकी है और सामने होंगी हेली, अड़सठ रन बना करके ओवर की अंतिम गेंद का सामना करेंगी।
पुअर कैप्टनसी
छोटी गेंद थी ऑफ स्टंप के बाहर, उसको जाने दिया।
वाइट होनी चाहिए, ये तो वाइट होनी चाहिए यार।
नहीं नहीं।
फर्स्ट बाउंस था, ये वाइड नहीं होगा क्योंकि इतनी ज़्यादा ऊपर नहीं थी गेंद। यहाँ पे चंदन चौधरी कह रहे हैं गूगल से जाके देखो भाई, क्या गूगल से देखने को कह रहे हैं।
अरे वो किसी ने पूछा भाई इंडिया ऑस्ट्रेलिया का स्कोर कितना हुआ, तो ऑस्ट्रेलिया ने 480 के करीब रन बनाए और वो ऑल आउट हो गई।
हम्म।
और अभी इंडिया का स्कोर कितना, उनतालीस, थर्टी
अभी चेक करके बता देता, गूगल के पास जाने की जरूरत नहीं है दोस्तों, हम बताएंगे आपको, टेंशन मत लीजिए।
<laughs> उनतालीस या पता नहीं पैंतीस ऐसे ही कुछ रन है उनके।
कितना गया,
चलिए राज जो है अभी आपको स्कोर बताएंगे कि इंडिया का स्कोर अभी क्या है पहली इनिंग में। उन्होंने मेरे ख्याल से दस ओवर खेले थे, चौंतीस या पैंतीस कुछ ऐसे स्कोर था।
चौंतीस चौंतीस या पैंतीस।
कितना है उसको?
नेट स्लो चल रहा है, चलने रुक तो जाओ।
अरे कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, होता है कभी कभी।
<laughs>
चलिए इस मैच की अभी तक बात करें तो 103 हो चुका है स्कोर, छत्तीस रन है तो वही
छत्तीस, <clears throat> दस ओवर का खेल हुआ था और छत्तीस रन किए थे भारतीय टीम ने और 444 रनों से पीछे है भारतीय टीम।
छत्तीस रन बना थे। ओके चलिए देखते हैं किस तरीके की बल्लेबाजी कल होगी, क्योंकि पिच बहुत अच्छी लग रही है यार वहाँ तो अभी। अब पता नहीं रात में ही कुछ अगर कुछ <laughs> हो जाए और अचानक से
जादू टोना जादू टोना करेगा।
स्टीवन स्मिथ गमछा बांध के आएगा वो फावड़ा लेके
कुछ अचानक से <laughs> अचानक से जो है बॉल ऐसे ऐसे स्पिन करने लगे तो हम कुछ कह नहीं सकते।
रात में। चलिए ओवर की पहली गेंद को लेकर तैयार हैं गेंदबाज, दाएं हाथ से round the wicket, off stump पे गेंद थी फुल लेंथ की, उसको ड्राइव किया गेंद वहां पे
बस।
फील्ड भी नहीं कर पा रहे यार।
शॉर्ट एक्स्ट्रा कवर के खिलाड़ी से मिसफील्ड हुआ, जहां एक भी रन नहीं होने चाहिए थे, वहां पे एक रन मिल गए यूपी की टीम को। 104 बिना किसी नुकसान के 10.1 ओवर की समाप्ति के बाद।
यार सब चीजों में गलती हो रही है भाई, बैटिंग में गलती हो रही है, बॉलिंग में भी गलती हो रही है और फील्डिंग में इतनी सारी मिसफील्ड्स हो रही है।
यार पता क्या होता है अब ना, आपका मोराल एकदम डाउन है इस वक्त,
प्रॉब्लम ये है कि शुरुआत अच्छी नहीं हो रही है।
हम्म
अब चाहे बॉलिंग पहले कर लीजिए या बैटिंग पहले कर लीजिए।
और जितने भी खिलाड़ी हैं ना सबके दिमाग में यही है कि जितने जल्दी मैच खत्म हो उतना जल्दी खत्म करो इसको। <laughs> गेंदबाज वो अलग बात है।
कदमों का इस्तेमाल,
चार रन,
ओहो,
गेंद गैप निकाला, पॉइंट फील्डर को बीट करती हुई गेंद बाउंड्री के बाहर, चौका मिल जाएगा। हीली को स्कोर बढ़ के हो जाएगा बहत्तर और यूपी वॉरियर्स पहुंच जाएगी 108 पे। और आ, क्या कहेंगे आप,
वहां पे किरण नवगिरे नाम इनका, वो खड़े होके देख रहे हैं यार मेरी बैटिंग आएगी कि नहीं आएगी।
यस
वो पैड हेलमेट सब कुछ लगा करके बाउंड्री लाइन के रूप पे खड़ी हैं कि आज मेरी बैटिंग आ जाए।
आज नहीं आएगी खड़ी कि कोई बस आउट हो जाए।
हाँ ऐसे बैट्समैन करते हैं, मन में दुआ करते होंगे।
<laughs> अरे भाई शॉट है यार, छक्का यहाँ पे, मतलब जख्मों पे नमक छिड़कती हुई एलिसा हीली, क्योंकि पहली बॉल पे चौक, दूसरी बॉल पे चौका लगाया था और यहाँ पर आगे बढ़ के कदमों का अच्छा इस्तेमाल किया, गेंद की पिच तक पहुंची और हमें तो यहाँ से छक्का ही लग रहा था यार, शायद छक्का ही होगा।
छक्का है, छक्का ही है यार।
आ, जी हाँ, छक्का ही
जी हाँ।
ए भाई
है। तो इस ओवर में आते हुए अभी तक 11 रन आ चुके हैं और 78 पे पहुंच चुकी हैं एलिसा हीली।
वाह यार।
तो चांस है अपना 100 करने का। रिवर्स स्वीप किया है, चलिए कनेक्ट नहीं कर पाई, फिर भी फाइन लेग की जो फील्डर, सॉरी जो पॉइंट की फील्डर है, इस बॉल को पकड़ेंगी, तब तक एक रन लेने में कामयाब रहेंगी।
ओहो,
115 हो जाएगा स्कोर। और कल जो है काफी अच्छा मैच है, Gujarat Giants versus Delhi Capitals. Gujarat Giants अपना पिछला मुकाबला जीती थी, वहीं दिल्ली कैपिटल्स जो है वो एक हार के साथ जो है इस मैच के बीच में आएगी।
और अब तो आ, सो उनका रिप्लेसमेंट भी आ गया है, वॉलवर्ट आ गई है साउथ अफ्रीका की खिलाड़ी।
लॉरा वॉलवार्ट,
इस बार पैड पे लगी है, डाउन द लेग साइड ये बॉल जा रही है। अपील करना भी सही नहीं समझ रहे हैं, बोल रहे भैया विकेट चाहिए नहीं हमें। चौबीस रन चाहिए पचपन गेंदों में। It's just a matter of two और थ्री ओवर्स मैक्सिमम, मुझे नहीं लगता इससे ज़्यादा जाने वाला है।
यस,
ग्यारहवा ओवर प्रगति पे है, दो या तीन ओवर्स पे मैक्सिमम ये चीज़ कर लिया जाएगा जिस तरह से हीली बैटिंग कर रही है। अब अगर हम बात करें वैद्या के लिए तो एक्स्ट्रा कवर पूरा खाली है और काउ कॉर्नर भी खाली है। स्वीप किया है इस बार डाउन द लेग साइड जाके पैड पे लगी है। एक बार फिर अंपायर इंटरेस्टेड नहीं है, ओवर की समाप्ति हो जाएगी। ग्यारह ओवर्स में एक सौ पंद्रह बिना किसी विकेट के नुकसान के। प्लीज़ मेहरबानी आपकी, अगर आप ये रिव्यू ना ले तो प्लीज़।
टाइम मत वेस्ट करो यार,
लेग स्टंप विजिबल है भाई, क्लियर विजिबल है यार।
टाइम मत वेस्ट करो। अरे ले लिया भाई,
ले लिया। कोई नहीं कोई नहीं, ये वही दिल छोटा नहीं करते, उनका रिव्यू है वो इस्तेमाल करना चाहते हैं, करने दीजिए।
चलो ठीक है यार। हाँ, उन्होंने बोला कि हारना
अंपायर भी हंस रहे हैं यार, लिटरली में अंपायर हंस रहे हैं कि
नहीं, नहीं, उन्होंने बोला कि मैच तो हमें हारना ही है, एक विकेट ले लेंगे तो अच्छी बात हो जाएगी, गलती से मिल गया तो, तो यही है।
सीरियसली। अच्छा, सबसे बड़ी बात है क्या स्ट्रैटेजिक टाइम आउट का टाइम आ पाएगा, क्योंकि strategic time out will be available between thirteen to sixteen overs.
हम्म,
तो ग्यारह ओवर का खेल हुआ है, दो ओवर का खेल बचा है। मुझे लग रहा है स्ट्रैटेजिक टाइम आउट का टाइम तो आ ही जाएगा।
वो तो लेंगे ही लेंगे।
आ जाएगा आ जाएगा।
लेग स्टंप के बाहर पिचिंग है, ये बाहर पिच करे भाई, not out है भाई, पिचिंग आउटसाइड लेग होगा ये,
बाहर पिच करेगी, आउट है, आउट, नॉट आउट है भाई, नॉट आउट है, ये नॉट आउट है, ये साफ नॉट आउट है। पिचिंग आउटसाइड लेग है और भले ही विकेट के हम्म, पहले भी ग्रीन आएगा और उसके बाद मिडल पे भी लगेगी तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि पिच ही आउटसाइड लेग हो रही है।
पहले पे ही ग्रीन आएगा।
ये इकलौता खराब शॉट देखा मैंने इनकी इनिंग में, पूरी इनिंग्स में। भले ही आप देविका वैद्या ले लें या एलिसा हीली ने तो कोई खराब शॉट खेला ही नहीं है।
शॉट सिलेक्शन सही था, कनेक्ट करने में अनफॉर्चुनेटली बॉल थोड़ा फंस के आया, लेकिन हाँ इधर रिस्क लेते हुए मैंने पहली बार देखा, ये रिस्क लिया था, ये
वही रिस्क लेते हैं भाई, यस
बैट पे तो लगा नहीं है।
यार। ये अब कितना टाइम वेस्ट यार, ये तो भैया, ये तो <laughs> ये तो जानबूझ के कहने कहना मेरे को 2 मिनट तक और करना तभी मेरे को आज की दिहाड़ी मिलेगी।
अंपायर को भी अपनी जॉब करनी है आयुष भाई।
एक काम करते हैं ना, एक फ्रेम और पीछे चलते हैं।
बॉलिंग कराते हुए दिखाओ मेरे को।
एक बॉल पीछे चले जाए क्या?
हाँ
<laughs>
पहले पहले नो बॉल चेक करा लो।
कह रहे नो बॉल भी चेक कराओ मुझे।
ये देखो आउटसाइड ले गए, बहुत ज़्यादा बाहर भाई, मतलब दस बारह इंच बाहर टप्पा खाया था यार, पैसा
चलिए बाहर हो गया, चलिए चलिए बाहर चलिए।
फुट्टा
अब ये स्मृति
बर्बाद,
लेके नाप नाप भी दिया यो भाई ने।
मंधाना मुझे हंसते हुए ना दिख जाए बस, अगर हंसती हुई दिखी ना तो और भी ज्यादा गुस्सा आएगा कि ये क्या है।
नफरत हो जाएगी भाई इनसे अगर ये इस तरह करेंगी ना तो।
सही में।
ऐसे मत करो यार, भारतीय टीम की अच्छी खिलाड़ी, ऐसे मत करो।
फेवरेट
अरे मैं ऐसे खिलाड़ी मत बात कर रहा हूँ, मेरी दिल को समझिए।
मैं भी एज अ खिलाड़ी बात कर रहा हूँ भाई, नफरत हो जाएगी इस तरह का आप
जब मैं उनको देखता हूँ तो you know,
आपके दिल को समझू मैं?
परफॉर्मेंस देंगे तो।
हाँ दिल को समझिए आप, हम भी तो
अच्छा
आप
आपके दिल को समझ रहे हैं।
है कुछ और मत समझना बस।
बस भाई आगे चलते हैं।
बट खराब कप्तानी भी खराब, खेल भी खराब, सब कुछ ही खराब चल रहा है। मैनेजमेंट में भी खराबी हो रही होगी कि इतना सब कुछ हो रहा है।
यहाँ प्रबल गुप्ता जी कह रहे कि दुनिया हिला देंगे हम, एमआई।
हाँ उनका अच्छा, उनका मैं मुझे लगा अचानक से पता नहीं क्या हुआ कि दुनिया हिला देंगे। चलिए यस,
अगले मैच एमएमआई हार रही है भाई,
चलिए हार जाएगी कोई बात नहीं,
किससे मैच है? यूपी से?
यूपी से ही होगा। हाँ अब सबके साथ खेल ले, यूपी के साथ ही बचा है खेलना।
चलो जिसके साथ भी खेल रही है यूपी, मुंबई हारेगी।
चलिए कोई बात नहीं, फिर भी टॉप पे रहेगी वो। <laughs> फिर भी टॉप पे रहेगी।
हाँ देखिए, Die hard fan
<clears throat> पेरी आ गई है फॉर्मेलिटी निभाने के लिए।
Perry Perry
पिछले ओवर में पांच ही रन दिए थे, अच्छी गेंदबाजी की थी, इकलौती ऐसी गेंदबाज और बैटर जिन्होंने रन बनाए हैं। आहा हा, what a shot, नजाकत भरा शॉट है ये।
अरे वाह शॉट यार,
बैकफुट पे गई, बल्ले का मुंह खोला और थर्ड मैन बाउंड्री के बाहर पहुंचा दिया इस गेंद को। बेहतरीन चौका, 119 बिना किसी विकेट के नुकसान के, 20 मात्र और रन चाहिए अब UP Warriorz को ये मुकाबला जीतने के लिए। क्या कुछ कुछ कहना चाहेंगे इस प्यार भरे शॉट?
चले बिल्कुल यार, बहुत जबरदस्त शॉट था, बहुत अच्छा शॉट था।
सहलाया है इन्होंने गेंद को,
उनको पता है फील्ड कैसी है तो उन्होंने चांस लिया अपना, बॉल की जो है गति को यूज किया, सिर्फ गाइड किया बॉल को थर्ड मैन की तरफ। और Richa Ghosh जो है वो पहले ही थोड़ा सा लेग की तरफ जा चुकी थी, तो बिल्कुल हो जाएगी, मेरे
सेंचुरी की तरफ जा रहे हैं, मोर ओवर सेंचुरी की तरफ जा रहे हैं।
भाई साहब।
17 रन चाहिए, अगर सेंसिबल बैटिंग खेलती रही तो हो जाएगी।
ख्याल से हो जाएगी। सत्रह रन चाहिए, चौबीस रन टोटल चाहिए। बिल्कुल, तो यहाँ पे तिहत्तर, सॉरी, अठा, एट्टी थ्री, तिरासी रन बना चुकी हैं एलिसा हीली। और अच्छी बॉल यहाँ पे, अच्छी यॉर्कर यहाँ पर।
ओ गुड बॉल,
और चलिए इस बॉल पे तो कोई रन नहीं आया, लेकिन अभी भी स्कोर एक सौ उन्नीस ही है।
लेट लेट कट करना चाहती थी, इस पर बीट हुई और काफ़ी नाखुश नजर आई हीली। कोई बात नहीं, अच्छा परफॉर्म आप कर रही हैं। बीस ही रन और चाहिए और जैसा कि हम बात कर रहे थे, क्या स्ट्रैटेजिक टाइम आउट तक ये मैच जाएगा, क्योंकि इसके बाद एक ओवर और है जिसमें स्ट्रैटेजिक टाइम आउट का समय आएगा। और आयुष भाई हमारे स्पॉन्सर्स के बारे में बताएंगे अगर अगर टाइम आउट आता है, नहीं आता तब भी बता दीजिए।
बिल्कुल बताएंगे, बता देंगे इस ओवर के बाद, बिल्कुल बताएंगे।
चलिए ओवर की अगली गेंद, तीसरी गेंद होगी ये। दाएं हाथ से over the wicket, short ball थी, उसको पुल किया ऑफ स्टंप के बाहर थी गेंद,
चार रन,
चौका है, ये भी चौका है
और मिलेगा इस पे भी
नहीं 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 नहीं, नो बॉल है।
भाई।
चौका नहीं मिलेगा क्योंकि डीप में खिलाड़ी डाइव लगाते हुए गेंद को रोकेगा।
अरे यार दो लिए नहीं लिए, दो ले लिए ना बस, ठीक है।
दो लेंगे यार।
चलिए तो अब इक्यावन गेंदों में अट्ठारह रन।
मुझे सारे रन इसी को बनाने बनवाने भाई,
जी।
हाँ सही में पंद्रह रन बनाने हैं, तीन रन सिर्फ बनाए देविका वैद्य, बाकी पंद्रह रन बनाने दे।
ये इसकी सेंचुरी बनवानी है। बट कितनी बढ़िया बैटिंग करी है वैद्य यार, सत्ताईस गेंदों में उनतीस रन और दूसरी तरफ से भरपार
सही
सोफी डिवाइन
भरमार हो रही है रन की।
बिल्कुल। आज अगर हम बात करें आज के मैच की तो तीन छक्के लगे हैं। सतहत्तर मीटर का छक्का लगा था Sophie Devine ने, फिर छिहत्तर मीटर का Ellyse Perry ने और एलिसा हीली ने सड़सठ मीटर का जो है छक्का लगाया था।
सड़सठ सड़सठ
सड़सठ सड़सठ,
एलिसा हीली तैयार है चौथी गेंद को फेस करने के लिए। अच्छी ball down the ground खेला है यहाँ पे और चार रन और मिल
shot, this is excellent shot,
बहुत बढ़िया शॉट यार,
जाएंगे और वो 89 हो जाएगा स्कोर 43 गेंदों में।
wow.
जबरदस्त शॉट है, खड़े खड़े स्टैंड एंड डिलीवर जिसे कहते हैं ना, वो चीज की है। आ, उनकी स्लॉट में कराई गई बॉल थी और उसको जो है ओवर द बॉलर सेट खेला है, straight down to the ground, middle of the bat से, और उनको पता था कि यह चौका ही मिलने वाला है तो वो अपनी क्रीज से हिली भी नहीं और चार रन मिल गए।
बिल्कुल
तो 89 पे पहुंच गए हैं, 14 रन चाहिए जिसमें से 11 रन उनको चाहिए अपना शतक बनाने के लिए।
शॉट देखने के बाद सिर्फ एक ही वर्ड मुंह से निकला, वो है W O W, wow, what a
सही में
बहुत बढ़िया।
shot that was.
सही में
125 for none. छोटी गेंद पुल किया है, ये गेंद बाउंड्री की तरफ जा रही है, फील्डर उसके नीचे आ रही है, सिंगल ले लेंगी, स्ट्राइक को अपने पास रखना चाहेंगे अगले ओवर में और वैद्या को इस बॉल पे डिफेंस करना है। 126 बिना किसी विकेट के नुकसान के।
बिल्कुल
अब तेरह रन और चाहिए और अगले ओवर में मैच खत्म।
बिल्कुल, हो सकता है अगले ओवर में मैच खत्म हो जाए और हमें आ, पहला जो है आ, शतक देखने को मिल सकता है आ, इस WPL का, और एलिसा हीली वो पहली बैटर हो सकती हैं।
इस बॉल को डॉट करना होगा अगर उनको शतक बनाने का मौका देना है तो वैद्या को,
हाँ भाई बिल्कुल आप डॉट कीजिए क्योंकि अब अब तो कोई प्रेशर तो है नहीं आप पे।
क्योंकि अगर आप छक्का भी लगा देंगे तो हो सकता है कि ये शतक पूरा ना हो, नहीं होगा।
नहीं हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, तब तो सात रन की जरूरत ही होती है ना।
चौका भी लगा दोगे तब भी नहीं होगा, तो डॉट करना है।
सही में
चलिए तो सिंगल आएगा तो स्ट्राइक देविका वैद्या के पास होगी, तो हो सकता है कि यूवी भाई आयुष भाई शतक पूरा होता हुआ ना
सिंगल ले लिया।
कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगले ओवर में मैच खत्म होना चाहिए।
नहीं हो,
मेरे को लग रहा है कि अगले ओवर में सिंगल लेके बैट, बैट बैटिंग जो उन्हीं को देंगी वो।
तो इसको डॉट करना चाहिए था, सिंगल लेना ही नहीं चाहिए था।
आप करिए, अरे कोई बात नहीं यार, वो एलिसा हीली ने भी बोला कि भाई तू डॉट मत करियो। कई बार कैप्टन ना खुद भी कह देते हैं कोई बात नहीं, मैंने नब्बे रन बना दिए, ज़रूरी नहीं है कि मेरी सौ हो, तुम खेलो अपना आराम से।
हम्म
शायद अगर वो चीज़ बोल दी होगी तो उन्होंने सिंगल ले लिया होगा, और वैसे भी अगर उस बॉल को छोड़ देती तो आउट ही होती, <laughs> सीधा एलबीडब्ल्यू होती हो, तो इसलिए उन्होंने थोड़ा सा भी अगर बैट यहाँ पे लगाया वो गई बॉल। चौधरी हिमांशु कह रहे हैं कि भैया WTC कब है? उसका जो फाइनल है वो जून में खेला जाएगा, ओवल में खेला जाएगा इस बार। पिछली बार लॉर्ड्स में खेला गया था, इस बार जो आ, टेस्ट मैच टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल है वो ओवल में खेला जाएगा।
नाइस।
चलिए।
चलिए लीडर बोर्ड पे अभी सबसे ऊपर मुंबई इंडियन छह अंकों के साथ और दिल्ली कैपिटल दूसरे अंकों पे चार पे।
यार मैं मैं देखना चाहता हूँ कि अगर दस विकेट से जीतती हैं तो क्या दिल्ली को टॉप पाएंगे ये लोग, क्योंकि बहुत बड़ी जीत होगी ये।
कर सकते हैं। हम्म बाएं हाथ से राउंड द विकेट बाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए।
अरे यार ये ना,
इस बार गेंदबाज के ऊपर से मारा है लेकिन डीप में खिलाड़ी मौजूद हैं लॉन्ग ऑफ पे, तो एक ही रन मिलेगा।
thank God
128 बिना किसी नुकसान के होता हुआ यूपी का स्कोर 12.1 ओवर के बाद।
भाई यार ये देविका वैद्य को समझना चाहिए कि भैया अगर वो नब्बे पे खेल रही हैं तो आप उनको चांस दीजिए ना ये मतलब सेंचुरी बनाने का। आप ऐसे बड़े शॉट खेलने के लिए क्यों जा रहे हैं, आप सिंगल लीजिए।
यार हर बल्लेबाज पहले सबसे पहले वो अपने बारे में सोचता है, फिर उसके बाद किसी और के बारे में।
नहीं लेकिन यहाँ पर
नहीं, यहाँ पे बहुत अच्छा लगा हेली को देख के। अगर हेली चाहती तो लास्ट बॉल पे आ, सिंगल मना कर सकती थी वो, बट यहाँ पे उन्होंने अपनी टीम के लिए सोचा और आ, उनको सेंचुरी की परवाह नहीं है, उनको टीम की परवाह।
मना कर सकती थी। वो होता है बड़े खिलाड़ी की निशानी यही होती है यार।
और भाई उनको मुझे नहीं लगता कि इन आंकड़ों की ज़रूरत है। जिस जो नाम बनाया है ना उन्होंने उनकी अपनी काबिलियत से बनाया है। फिलहाल लॉन्ग ऑन लॉन्ग ऑफ लगा दिया गया है क्योंकि सीधे बैट से बहुत ज़्यादा शॉट लगा चुकी हैं। ग्यारह रन चाहिए UP Warriorz को, दस रन चाहिए हेली को। देखते हैं क्या कर पाएंगी। कदमों का इस्तेमाल किया है, गेंद को सीधे बैट से मार दिया है, फील्डर वहां पे मौजूद है, एक रन पूरा करेंगी,
अब नहीं होगा
सिंगल मिलेगा।
अब मुश्किल, अब मुश्किल हो जाएगा।
अब मुश्किल लग रहा है, इक्यानवे पे पहुंच गई हेली, दस रन चाहिए अब UP Warriorz को।
यस, अब तो यह है कि दो बाउंड्री लगाएं तब जाके बन सकता है, कि आप अगर एक छक्का एक चौका लगा दें तभी बन सकता है।
इस इस ओवर में मैच खत्म नहीं हो रहा, चार बॉल्स बची हैं।
नहीं मतलब हो सकता है।
लेग साइड पे शॉट पड़ेगा, अगला ऑन साइड पे।
चले यहाँ पे तीसरी बॉल के लिए तैयार हैं और कट किया है उसको, बॉल जा रही है बाउंड्री दिशा की ओर। अब तो हंड्रेड नहीं हो सकता है बिल्कुल भी। अब चौका लगा दिया है यहाँ पे देविका वैद्या ने। पैंतीस पे पहुंच जाएगी तीस गेंदों में। और माइक हेसन जो है वो भैया अब रोते ही रहेंगे क्योंकि चौका मिल चुका है।
भैया। आप हिमांशु चौधरी को बताइए वर्ल्ड कप कब है?
Now they are officially out. मुझे नहीं लगता यहाँ से जीत के वापस
World cup,
One day world cup
कर पाएंगे।
one day world cup ऐसे अक्टूबर में है शायद, शायद अक्टूबर में,
तो हिमांशु जी अक्टूबर में होगा
यस, अक्टूबर नवंबर, अक्टूबर नवंबर
अक्टूबर के उसमें, अक्टूबर नवंबर में, जून में,
और डब्ल्यूटीसी का फाइनल जून में जून में और आईपीएल अगले महीने से इकतीस इकतीस मार्च से ही
जून में,
इसी मार्च से स्टार्ट हो जाएगा।
चालू है, तो सबको पता चल गया आपको।
इसी महीने की इकतीस तारीख से पहला मुकाबला खेला जाएगा। फ्लाइट डिलीवरी हवा में खेल दिया है, गैप में गई है एक्स्ट्रा कवर की तरफ, एक सिंगल मिलेगा। मात्र पाँच रन और चाहिए, दो बॉल्स बची हैं, दो बॉलों में क्या पाँच रन बना पाएगी यहाँ पे UP Warriorz की टीम? कांटे की टक्कर का मुकाबला चलता हुआ।
कांटे की बहुत ही ज़्यादा कांटे, कांटे सिर्फ उन्हीं को लग रहे हैं आरसीबी को, और किसी को नहीं लग रहे। कांटे सिर्फ और सिर्फ आरसीबी को लग रहे हैं। इस, इसी बात पे मेरे को लग रहा है इस बॉल पे शायद कहीं मैच खत्म ना हो जाए। मुझे लग रहा है कि छक्का मारेंगी आ, एलिसा एली आगे बढ़ के, और यहाँ पे रिवर्स स्वीप करके चार रन, एक रन चाहिए भाई।
आ शॉट गैप पे निकाला है, चौका है ये, ये चौका है ये, बिल्कुल फुल टॉस बनाया और गेंद को रिवर्स स्वीप कर दिया।
भाई छक्का मार दे यार, सौ हो जाएगी।
95 हो गए हेली के, जीतने के लिए अब चाहिए UP Warriorz को एक रन, और यहां पे अगर ये
नहीं, थोड़ा आंकड़े जुड़ते हैं उनके खाते में,
किन के खाते में?
जैसे छक्का मार दे तो पहली मैच जीत जाएंगे ना।
छक्का हो जाता है तो सेंचुरी पूरी हो जाएगी।
हाँ हाँ जोड़ वही बिल्कुल
जुड़ते हैं भाई, आंकड़ों में तो जुड़ेंगे।
बिल्कुल यार, छक्का मार दे, मजा आ जाएगा, सौ हो जाएगी कंप्लीट, मजा आ जाएगा मैच देखने में,
अगर छह रन मार के हीली मैच खत्म करती है तो इनकी सेंचुरी हो जाएगी। 95 पे इस समय मौजूद है और ताबड़तोड़ परफॉर्मेंस।
मजा आएगा, मजा आएगा। यस
भाई मैं जल्दी में था तो मैंने 16 ओवर्स का मैच कहा था, तो आरसीबी मेरे से भी ज़्यादा जल्दी में है।
<laughs> सही में तेरह ओवर में खत्म करेंगे भाई, छक्का मारो यार,
उन्होंने कहा नहीं भाई हम तेरह में ही ख़त्म करेंगे।
मारो, चलो आयुष
छक्का, सही में छक्का मारो। I want
<laughs>
भाई की इच्छा पूरी करो, तो आप ही बताइए
to see this hundred. वो वो
सिक्स
बॉल, चलिए।
डिजर्व करती हैं, वो डिजर्व करती हैं इसे।
कम ऑन, कदमों का इस्तेमाल जरूर किया है, उठा के मारा है, एक ही रन मिलेगा और इसी के साथ नहीं लेना चाहिए सिंगल यार।
अरे <laughs> चलिए मैच खत्म हो गया है।
मैच खत्म हो गया। यूपी वॉरियर्स ने यह मुकाबला तेरह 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 ओवर्स में मैच खत्म कर दिया है और निश्चित तौर पे दिल्ली कैपिटल्स को पछाड़ देंगी ये पॉइंट्स टेबल के ऊपर।
बिल्कुल, जिस तरीके से तेरह ओवर में मैच जीती है, दस विकेट से मैच जीती है, और what a phenomenal innings by Alyssa Healy. Chance था उनके पास सौ बनाने का, ठीक से कनेक्ट नहीं कर पाई, लेकिन अब आप देखिए कि आ, दस विकेट से जो है यहाँ पे जीत अर्जित की है पिचानवे रनों की पारी के लिए उन्होंने।
And the RCB and the legacy continues.
चार के चार मैचेस जो है अब वो हार चुकी हैं, चार के चार।
और अब अब आ, आ, मैं तो यही कहूंगा they are officially out of this tournament. अब वापसी नहीं हो सकता भाई।
हाँ हो सकता है, अब मुश्किल है।
अब कैसे साथ ही तो मैच खेलने एक टीम ने
सात मैच खेलने, आप तीन जीत भी जाएंगे, स्कोर तब भी आपका छह ही होगा, छह ही होगा।
छह ही होगा ना, तो अब तो नहीं हो सकता। टॉप थ्री वाले ही क्वालिफाई होंगे तो दे कैन नॉट.
यस यस यस।
अब सवाल ये है कि क्या दिल्ली कैपिटल्स को पछाड़ के नंबर दो पोजीशन पे यूपी वॉरियर्स पहुंच जाएंगे, क्योंकि कल बड़ी हार मिली थी दिल्ली कैपिटल्स को, उसकी वजह से उनका जो नेट रन रेट था वो दो से घट के सीधा पॉइंट जीरो पे पहुंच गया था।
हम्म,
और यहाँ पे हम यही चर्चा कर रहे थे कि कल माइनस में है यूपी वॉरियर्स का, बड़े डिफरेंस से जीतना होगा। चालीस पचास रन से हमने कहा था, ये उससे भी ज़्यादा है भाई।
दस विकेट और वो भी तेरह रन, अभी भी आपके पास बयालीस गेंदें बाकी थी।
मेरे ख्याल से पछाड़ देगी,
मेरे को लग रहा है कि शायद इससे ज्यादा हो जाएगा
पछाड़ देगी क्योंकि दस विकेटों से जीती है यार यूपी की टीम, तो दिल्ली से ऊपर निकल सकती है यहाँ पे।
यार, सही में।
एक बार जस्ट पॉइंट टेबल अपडेट हो जाए उसके बाद हम आपको बताएंगे कि क्या यूपी की टीम ने दिल्ली को पछाड़ा या दिल्ली अभी भी सेकंड नंबर पे ही होगी।
अपडेट जब होगा तब बिल्कुल बताएंगे। यस चलिए, लेकिन बहुत ही बड़ी जीत यहाँ पर यूपी वॉरियर्स की, और दोनों ही बल्लेबाजों ने जो है अपना काम भरपूर किया यहाँ पर। देविका वैद्य ने बहुत अच्छा साथ निभाया यहाँ पर आ, एलिसा हीली का, जो जिन्होंने सबसे ज़्यादा लिया। और यहाँ पर अभी भी आ, जो बात यही है कि दिल्ली कैपिटल्स नंबर दो पे है और यूपी वॉरियर्स की जो टीम है वो नंबर तीन पे है, क्योंकि रन रेट जो है उनका माइनस में था, तो जब प्लस में आया तो प्लस zero point five zero nine है उनका रन रेट, और टक्कर होगी जी बिल्कुल।
बट अब टक्कर होगी दिल्ली कैपिटल्स के साथ।
अब आप देखिए ना कि दो टीमें चार पॉइंट्स पे हैं, मुंबई इंडियंस छः पे है, तो एक चांस है यूपी के पास।
और कल पे डिपेंड करेगा, मुझे लगता है कल दिल्ली कैपिटल्स का मुकाबला है गुजरात से, तो अगर गुजरात दिल्ली को हरा देती है तो निश्चित तौर पे यूपी फिर ऊपर चली जाएगी, क्योंकि नेट रन रेट उनका नीचे जाएगा फिर हारने के बाद।
हम्म ये तो है यस। और फिर अगर यूपी वॉरियर्स, जैसा आप कह रहे हैं, अगर मुंबई इंडियंस को आता है तो फिर वैसे ही नंबर दो पे आ जाएगी वो।
हाँ
चलिए, it's time to say good bye.
For today, just for today, we will see you again tomorrow morning सवा नौ बजे से भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया डे थ्री की शुरुआत होगी। उसके साथ हम आपको मिलेंगे। तब तक अपना ख्याल रखें, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा चैनल को, और हमारे स्पॉन्सर क्रिकेक्स की वेबसाइट पे जाके ज़रूर चेकआउट कीजिएगा, उनको बहुत सारे इनाम आपका इंतज़ार कर रहे हैं।
Yes.
Take care of yourself, good bye, good night, bye bye.